नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुजीत पांडे और आप देख रहे हैं ऑल Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आपके लिए एक हज़ार क्वेश्चन एक ही वीडियो में लेकर आए हैं। ये जो क्वेश्चन है ये आपके specially railway group D NTPC के लिए हैं और एसएससी वाले भी इस पूरे क्वेश्चन को देख लेना। तीन से चार से पांच क्वेश्चन भी आपको मिल सकते हैं। बहुत ही मेहनत से बनाए गए प्रश्न है ये। दोस्तों प्लीज, अभी तक मैं नहीं बोलता था, लेकिन इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर कर देना। क्वेश्चन यदि हो सके तो पूरे देखना। देखते हैं एक घंटे चालीस मिनट करीब का वीडियो रहेगा, कौन-कौन पूरे क्वेश्चन देख पाता है। ठीक है, आपके लिए मैं पिछले तीन महीने से रेगुलर बना रहा हूं वीडियो सौ सौ क्वेश्चन का, और अब ये एक हज़ार क्वेश्चन का एक वीडियो बना के लाया हूं। इसको प्लीज बाकी वीडियो को भले ही आपने शेयर नहीं किया, लेकिन इसको मेरी तरफ से शेयर कर दीजिएगा। और तीन से चार से पांच क्वेश्चन मिलेंगे, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं जीके के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखिए, डिमोटिवेट नहीं होना यदि क्वेश्चन ना बने, पूरे क्वेश्चन याद करना है। चलिए करते हैं स्टार्ट।
नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। पुर्तगालियों का भारत में केंद्र कौन सा स्थान है? तो गोवा है। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, यह किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद बावन में दिया गया है। ऑपरेशन सर्द हवा का आयोजन कौन करता है? सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ करती है। एक्स डेजर्ट नाइट युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? भारत और फ्रांस के बीच आयोजित होता है। किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? गोल्जी काय से लाइसोसोम बनता है। पद्म पुरस्कारों की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौवन में पद्म पुरस्कार की स्थापना हुई। राज्यपाल के पास अध्यादेश की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद दो सौ तेरह में है। किस क्षेत्र के चारागाह को वेल्ड कहा जाता है? दक्षिण अफ्रीका के चारागाह को। भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर जी। पृथ्वी की जुड़वा बहन किस ग्रह को कहा जाता है? शुक्र ग्रह को कहा जाता है। संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा स्पीकर करता है। सूर्य के बाह्यतम परत को क्या कहते हैं? तो किरीट या फिर कोरोना कहते हैं। संसद का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 79 में है। Integral coach rail coach factory कहाँ स्थित है? तो पेराम्बूल तमिलनाडु में स्थित है। स्वेज नहर जोड़ती है तो भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। राष्ट्रपति के पास अध्यादेश की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद दो एक दो तीन मतलब एक सौ तेईस में है। भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत रत्न है। दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान कौन सा है? तो पद्म विभूषण है। गदर पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में हुई थी। राज्यपाल के पास क्षमादान की शक्ति का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद एक सौ इकसठ में दिया गया है।
डस्टलिक युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? तो ये भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में आयोजित होता है। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनतालीस में संस्थापक थे सुभाष चंद्र बोस जी। हरिपुरा अधिवेशन की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1938 में, अध्यक्षता की थी सुभाष चंद्र बोस जी ने। पराक्रम दिवस सुभाष चंद्र बोस जयंती कब मनाया जाता है? तो ये 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। रॉस द्वीप जो कि अंडमान निकोबार में है का नया नाम क्या हो गया है? तो बोस द्वीप उसका नाम रख दिया गया है। गदर पार्टी की स्थापना किसने की? तो लाला हरदयाल और सोहन सिंह भाखला ने की थी। ये की थी 1913 ईस्वी में। राष्ट्रपति के पास क्षमादान की शक्ति किस अनुच्छेद में उल्लिखित है? तो अनुच्छेद 72 में है। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की है? तो ज्योतिबा फुले जी ने की है और ये इन्होंने महाराष्ट्र में की थी। सत्य शोधक के बाद प्रार्थना समाज, तो प्रार्थना समाज की स्थापना आत्मा रंग पां-, आत्माराम पांडुरंग जी ने की है। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की है? तो दो लोगों ने मिलकर की थी, चित्तरंजन दास जी ने और मोतीलाल नेहरू ने 1923 ईस्वी में। अमेरिका और कनाडा को अलग करने वाला अक्षांश कौन सा है? तो उनचासवां अक्षांश अमेरिका और कनाडा को अलग करता है। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की है? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी ने इसकी स्थापना की है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु का नाम क्या है? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु हैं। ब्रह्म समाज किसने स्थापना की है? तो राजा राममोहन राय जी ने स्थापना की है। आर्य समाज की स्थापना किसने की है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की है। आत्मीय समाज की स्थापना किसने की है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आत्मीय समाज की स्थापना की है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की है? तो स्वामी विवेकानंद जी ने। प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो सुषमा स्वराज के नाम पर प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम रखा गया है। हैवलॉक द्वीप का नया नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो सुषमा स्वराज के नाम पर हैवलॉक द्वीप का नाम रखा गया है। भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय जो कि स्वामी विवेकानंद योग विश्वविद्यालय है, कहाँ खोला गया है? तो ये लॉस एंजलिस में खोला गया है। उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को अलग करने वाला अक्षांश कौन सा है? तो अड़तीसवां अक्षांश उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को अलग करता है। ग्रेड कैनियन किस नदी द्वारा निर्मित है? तो ये कोलोराडो नदी द्वारा निर्मित है जो कि अमेरिका में है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट प-, परिषद जिसको आईसीसी बोलते हैं का मुख्यालय कहाँ है? तो आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है। आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो ग्रेग बर्कले हैं जो कि न्यूजीलैंड से हैं आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन कहाँ होगा? तो भारत में 2023 क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन होगा। और आईसीसी का वर्ल्ड कप जो 2019 में हुआ था उसमें कौन सी टीम विजेता थी, कौन सी उपविजेता? तो विजेता थी इंग्लैंड और उपविजेता थी न्यूजीलैंड, याद रखिएगा। क्रिकेट का मक्का किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड्स एक ग्राउंड है क्रिकेट का जो कि इंग्लैंड में है, उसको क्रिकेट का मक्का कहा जाता है। अब पढ़ते हैं कौन सा शहर किस नदी किनारे है। रोम जो कि इटली में किस नदी किनारे है? तो टाइबर नदी किनारे है। वियना जो कि ऑस्ट्रिया में है, ये किस नदी के किनारे है? ये डैन्यूब नदी के किनारे है। लंदन किस नदी के किनारे है? थेम्स नदी के किनारे है लंदन।
पेरिस किस नदी के किनारे है? तो सीन नदी के किनारे है पेरिस। न्यूयॉर्क किस नदी के किनारे है? तो हडसन नदी के किनारे है न्यूयॉर्क। वॉशिंगटन डीसी किस नदी के पास में है? तो पोटामेक नाम की नदी है। काहिरा एक मिस्र में पड़ता है, वह किस नदी के किनारे है? तो काहिरा नील नदी के किनारे। नील नदी आपको पता होगा, बहुत फेमस नदी है। किस देश को नील नदी का वरदान कहा जाता है? तो मिस्र को नील नदी का वरदान कहा जाता है। लाहौर पाकिस्तान किस नदी के किनारे है? तो लाहौर रावी नदी के किनारे है। वॉन जो कि जर्मनी में है, ये राइन नदी के किनारे है। 2020 में शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो विश्व खाद्य कार्यक्रम डब्ल्यूएफपी को मिला, रोम इटली से। पहला शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला था? तो हेनरी ड्यूरेंट को मिला था, रेड क्रॉस के संस्थापक थे ये। भूमध्य सागर में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो सिसिली द्वीप सबसे बड़ा द्वीप है। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? तो स्ट्राम्बोली को कहा जाता है। विसुवियस ज्वालामुखी और एटना ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? तो ये इटली में स्थित है। स्वामीनाथन समिति का संबंध किससे है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी से संबंधित है। किसानों की आय को दुगनी करने का लक्ष्य किस समिति का है? तो अशोक दलवई समिति का है। कपास के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? तो रेगुर या काली मिट्टी उपयुक्त है। नारियल किस राज्य का राजकीय वृक्ष है? तो केरल का राजकीय वृक्ष है नारियल। रीवा सोलर प्लांट कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में है। रीवा मध्य प्रदेश का एक संभाग है। भारत का सबसे बड़ा सोलर वृक्ष कौन सा है? तो दुर्गापुर पश्चिम बंगाल सबसे बड़ा सोलर वृक्ष है। सौर ऊर्जा से संचालित मंदिर कौन सा है? तो सूर्य मंदिर कोणार्क। ब्लैक पैगोडा किस मंदिर को कहा जाता है? तो सूर्य मंदिर कोणार्क को कहा जाता है। सूर्य मंदिर किस वंश से संबंधित है? तो ये गंग वंश से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। भारत का सर्वाधिक गर्म स्थल कौन सा है? तो जैसलमेर सर्वाधिक गर्म स्थल है। कौन सा महासागर हेरिंग पॉट के नाम से जाना जाता है? तो अटलांटिक महासागर जाना जाता है। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो नर्मदा नदी पर बनाई गई है। दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो अमेजन है। संसार की सबसे महत्वपूर्ण जहाजी नहर कौन सी है? तो स्वेज नहर है। सबसे घना आबाद शार्क देश कौन सा है? तो बांग्लादेश में सबसे ज्यादा घनी आबादी है। शार्क का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, शार्क का फुल फॉर्म क्या होता है। वायुदाब मापने के यंत्र कौन सा है? तो बैरोमीटर से वायुदाब को मापा जाता है। बरमूडा त्रिभुज किन किस महासागर में अवस्थित है? तो उत्तरी अटलांटिक महासागर में बरमूडा ट्रायंगल है। पाक जल संधि किसको जोड़ती है? तो मन्नार एवं बंगाल की खाड़ी को पाक जल संधि जोड़ती है। सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। भारत में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कर्नाटका है। शिकार के लिए हारपून का प्रयोग कौन सी जनजाति करती है? तो एस्किमो जनजाति करती है। विश्व में मक्का की पेटी किस देश को कहा जाता है? तो यूएसए को कॉर्न जो है बेल्ट या मक्का की पेटी कहा जाता है। वायुमंडल की आर्द्रता मापने का वाला यंत्र कौन सा है? तो हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। प्रसिद्ध अंगुलियाम नुमा झील किस क्षेत्र कहाँ पाई जाती है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका में पाई जाती है। संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो किलायू नाम का ज्वालामुखी सबसे सक्रिय है। पृथ्वी की ऊपरी परत में किन तत्व, किस तत्व की मात्रा सर्वाधिक है? तो ऑक्सीजन की मात्रा सर्वाधिक है।
उत्तर भारत के मैदानी भागों में शीत ऋतु में किस कारण से वर्षा होती है? तो पश्चिमी विक्षोभों के कारण होता है। भारत का दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? तो ग्रेट निकोबार दक्षिणतम द्वीप है। लाल सागर भूमध्य सागर से किस नहर के द्वारा जुड़ा है? तो स्वेज नहर के द्वारा जुड़ा है। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर सबसे छोटा है। भूकंप की तीव्रता की माप किस यंत्र से होती है? तो सीस्मोग्राफ से होती है। विश्व की सबसे लंबी गैस पाइपलाइन कौन सी है? तो ट्रांस कनाडा गैस पाइपलाइन है। द्वीपों की सर्वाधिक संख्या किस महासागर में देखने को मिलती है? तो प्रशांत महासागर में सबसे ज्यादा द्वीप पाए जाते हैं। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो गोविंद वल्लभ पंत सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। प्रसिद्ध चिल्का झील कहाँ अवस्थित है? तो उड़ीसा में अवस्थित है। ग्रेट चैनल किन किन को पृथक करता है? तो ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से पृथक करता है। पृथ्वी की चंद्रमा से दूरी कितनी है? तो तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर पृथ्वी की चंद्रमा से दूरी है। पृथ्वी पर समुद्र तल से सागर की सर्वाधिक गहराई कितनी है? तो ग्यारह हजार तैंतीस मीटर, जो कि मेरियाना ट्रेंच आप सभी को पता है। मेरियाना ट्रेंच किस महासागर में है? कमेंट करके बताइए। <clears throat> सौरमंडल किन दो ग्रहों के पास कोई उपग्रह नहीं है? तो सौरमंडल के दो उपग्रह हैं, दो ग्रह हैं, बुध और शुक्र, जिनके पास उपग्रह नहीं है। जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें कहाँ सीधी पड़ती हैं? तो भूमध्य रेखा पर सीधी पड़ेंगी। सौरमंडल में सर्वाधिक घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी सबसे ज्यादा घनत्व वाला ग्रह है। सौरमंडल में सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह है। सौरमंडल में लाल ग्रह किसे, किस ग्रह को कहा जाता है? तो मंगल ग्रह को कहा जाता है। सौरमंडल में भोर का तारा किस ग्रह को कहते हैं? तो शुक्र ग्रह को भोर का तारा कहते हैं। सौरमंडल में शाम का तारा किस ग्रह को कहते हैं? तो शाम का तारा आपको कहा जाता है शुक्र ग्रह को, इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार। सौरमंडल में पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? तो शुक्र को कहा जाता है। भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 में हुई थी। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो रूस से लिया गया है। संविधान सभा की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है? तो अनुच्छेद 17 के अंतर्गत किया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद, संविधान के अनुच्छेद 18 का संबंध किससे है? तो 18 में दिया है उपाधियों के अंत के संबंध में दिया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है? तो विधि के समक्ष समता अनुच्छेद 14 में दिया गया है। भारत के राष्ट्रपति चुनाव में उत्पन्न विवाद निपटारा कौन करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का अधिकार किससे प्राप्त है? तो संसद को प्राप्त है। भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? तो 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन लगे थे।
हमारे संविधान को बनने में। भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो सर बी एन राव जी थे। भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश से ली गई है? तो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। भारत के संविधान सभा ने वर्तमान रूप राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया था। भारतीय संविधान पूर्णतः कब लागू किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? तो संविधान सभा द्वारा अधिनियमित किया गया था। भारत सरकार द्वारा अशोक स्तंभ को राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अंगीकृत किया गया था, तो ये 26 जनवरी 1950 को किया गया था। संविधान सभा के कार्यों से संबंधित समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मावलंकर जी थे। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो कलकत्ता में 1774 ईस्वी में की गई थी। एक्ट आया था तिहत्तर में और चौहत्तर में सर्वोच्च न्यायालय बन गया था। नीति निर्देशक तत्वों तथा मूल अधिकारों को संविधान की आत्मा किसने कहा है? तो ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा है ये चीज। मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां थी? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियां थी। सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में जनगणमन गाया गया था? तो कलकत्ता अधिवेशन वर्ष 1911 में गाया गया था। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो उद्देशिका को कहते हैं संविधान की आत्मा। भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य उल्लिखित है? तो भाग चार ए में मौलिक कर्तव्य उल्लिखित हैं। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस समिति की अनुशंसा पर शामिल किए गए थे? तो मूल कर्तव्य जो है सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर शामिल किए गए थे। भारतीय संविधान में ग्यारहवें मूल कर्तव्य को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो राष्ट्रपति को प्राप्त है। राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं, तो ये कर सकते हैं केंद्रीय मंत्रिमंडल के अनुशंसा पर। लोकसभा तथा राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन किसके द्वारा आहूत किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन आहूत किया जाता है। ब्रिटिश भारत में किस अधिवेशन में संघीय शासन का प्रावधान है? तो भारत शासन अधिनियम 1935 में संघीय शासन का प्रावधान है। अखिल भारतीय संघ स्थापित करने का प्रावधान किस किस अधिनियम के तहत लिया गया था? तो भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत लिया गया था। एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किसके द्वारा दिया गया है? तो क्रिप्स मिशन में यह प्रस्ताव दिया गया है। भारत संविधान सभा का गठन किसके अंतर्गत किया गया है? तो कैबिनेट मिशन 1946 के अंतर्गत किया गया है। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान से अभिप्रेत है? तो ये आयरलैंड से ली गई है। भारतीय संविधान की स्थापना में सम्मिलित स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का सिद्धांत किस देश से लिया गया है? तो फ्रांस से ये लिया गया है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। कृषि भारतीय संविधान की किस सूची से संबंधित है? तो राज्य सूची से संबंधित है कृषि।
पंचायती राज भारतीय संविधान की किस अनुसूची में सम्मिलित है? तो राज्य सूची में पंचायती राज सम्मिलित है। भारतीय संघ के अंतर्गत किस, किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो संसद को प्राप्त है। संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार भारत होगा तो भारत संघों का, राज्यों का संघ होगा, याद रखिएगा। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का प्रावधान किस देश से, के संविधान से प्रेरित है? तो ये रूस के संविधान से प्रेरित है। भारतीय संविधान में संसदीय विशेषाधिकार की संकल्पना किस देश के संविधान से के आधार पर ली गई है? तो ब्रिटेन से ली गई है। संपत्ति के मौलिक अधिकार को किस संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकारों की श्रेणी से हटाकर केवल एक विधिक अधिकार बना दिया गया है? तो चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 को संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया था और एक विधिक अधिकार बना दिया गया था। भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का प्रत्यक्ष प्रावधान नहीं है, परंतु यह स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के अंतर्गत निहित है? तो प्रेस की स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस ए के अंतर्गत निहित है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्धि के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड एवं स्व अभिशासन से संरक्षण प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 20 में यह प्रावधान दिया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 21 में विदेश यात्रा का उल्लेख है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के विरुद्ध प्रावधान से संबंधित है? तो अनुच्छेद 24। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत कौन से अधिकार प्रवर्तित किए जा सकते हैं? तो मौलिक अधिकार को प्रवर्तित किया जा सकता है। मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो न्यायपालिका मौलिक अधिकारों का संरक्षक है। डॉक्टर भी भीमराव अंबेडकर के मौलिक अधिकारों में से किसे संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा जाता है? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32, इसको संविधानों का हृदय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा गया है। भारतीय संविधान में संवैधानिक संशोधन का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। भारत के संविधान में सम्मिलित आपातकालीन उपबंध किस देश के संविधान से प्रेरित हैं? तो ये जर्मनी के संविधान से प्रेरित हैं। शक्तिशाली केंद्र के साथ भारत की संघात्मक व्यवस्था किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो ये कनाडा के संविधान से प्रेरित है। भारतीय संविधान में निहित विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? तो जापान से ग्रहण की गई है ये। निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो नीलम संजीव रेड्डी जी निर्विरोध चुने गए थे। भारत के राष्ट्रपतियों में से किन का संबंध ट्रेड यूनियन आंदोलन से रहा है? तो वराह वेंकट गिरी का रहा है। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? तो पांच वर्ष का होता है राष्ट्रपति का कार्यकाल। भारत के किस राष्ट्रपति को मिसाइल मैन की संज्ञा दी जाती है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को। भारत के मुख्य न्यायाधीशों में से किसने राष्ट्रपति के रूप में कार्य कार्य किया है? तो जस्टिस एम हिदायतुल्ला ने। ये मुख्य न्यायाधीश भी रहे और ये राष्ट्रपति के रूप में भी कार्यकाल किया है, इनका हुआ है। वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति वित्त आयोग की नियुक्ति करता है। भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की संकल्पना किस देश के संविधान से ली गई है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ली गई है। भारत के संविधान में सम्मिलित मूल अधिकार किस देश के संविधान प्रावधानों से लिए गए हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं।
भारत के मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थी? तो आठ, वर्तमान में बारह। भारतीय संघ में नए राज्य के गठन का प्रावधान किस अनुसूची में किया गया है? तो प्रथम अनुसूची में नए राज्यों के गठन का प्रावधान है। भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची को किस संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है? तो प्रथम संविधान संशोधन वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से जोड़ा गया है। भारत के संविधान में समान कार्य के लिए समान वेतन के अधिकार का प्रावधान कहाँ से दिया गया है? तो राज्य के नीति निदेशक तत्वों से ये लिया गया है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा का संवर्धन अनुच्छेद इक्यावन। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए कौन सी याचिका दायर की जा सकती है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर की जा सकती है। संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किस नामों से किया गया है? तो इंडिया, ठीक है, दैट इज भारत, मतलब भारत अर्थात इंडिया, ये दो नामों से बुलाया बुलाया गया है। भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो जो है संरचनात्मक शासन प्रणाली है भारत में। <clears throat> भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया है? तो आंध्र प्रदेश का गठन किया गया है। पुनर्गठन आयोग एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे? तो चौदह राज्य एवं छह केंद्र जो है शासित प्रदेश बनाए गए थे। सिक्किम भारत का एक राज्य किस वर्ष बनाया गया था? तो छत्तीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत 1975 में सिक्किम को भारत का राज्य बनाया गया था। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन। भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? तो एकल नागरिकता प्रदान करता है, या आप भारत के रहोगे या कहीं और के, ऐसा नहीं कि भारत की भी नागरिकता ले ली, कनाडा की भी, सब जगह की। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है हम भारत के लोक शब्दों से, यह दिखाती है कि भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है। किस संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है संशोधन किया गया था। समाजवादी अखंडता तथा पंथ निरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में किस संशोधन द्वारा सम्मिलित किए गए थे? तो बयालीसवें संशोधन द्वारा सम्मिलित किए गए थे। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पद के लिए पुनः निर्वाचन की पात्रता निर्धारित करता है? तो अनुच्छेद संतावन ये निर्धारित करता है। राष्ट्रपति को कोई भी विषय पुनर्विचार के लिए मंत्रिपरिषद को वापस भेजने का अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा प्रदान किया गया है? तो चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रदान किया गया है। केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? तो केंद्र सरकार का प्रमुख प्रधानमंत्री होता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष की होनी चाहिए? तो पच्चीस वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए। भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में कौन कौन सम्मिलित है? तो संसद के दोनों सदनों के सभी निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य सम्मिलित होते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के संबंधी प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जा सकता है? तो केवल राज्यसभा में उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव लाया जा सकता है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है। संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति किसमें प्रदान की गई है? तो सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों में प्रदान की गई है। लक्ष्मीमल सिंघवी समिति किससे संबंधित है? तो ये दोहरी नागरिकता से संबंधित है। नए राज्य के गठन की शक्ति किसे प्राप्त है? तो संसद को प्राप्त है। किस संसद की, किस संसद की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उसे संसद का सदस्य नहीं होता? तो राज्यसभा की जो अध्यक्षता है वो करता है उपराष्ट्रपति, और उपराष्ट्रपति उस संसद का सदस्य नहीं होता है। संविधान संशोधन का प्रस्ताव किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दिया गया है। भारतीय संविधान में संशोधन के लिए संसद के किस सदन में विधेयक लाया जा सकता है? तो लोकसभा अथवा राज्यसभा किसी भी सदन में लाया जा सकता है। किस संविधान संशोधन अधिनियम को लागू संविधान कहा गया है, कहा जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को। दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र किस संविधान संशोधन द्वारा बनी थी? तो उनहत्तरवें संशोधन में दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया था। भारतीय संविधान का कौन सा भाग भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करता है? तो संविधान की प्रस्तावना करती है। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो ब्रिटेन से एकल नागरिकता का प्रस्ताव लिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को हटाया जा सकता है? तो अनुच्छेद तीन सौ सत्रह के अंतर्गत। भारतीय संविधान के निर्माण काल में संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो बारह अधिवेशन हुए थे कुल। जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया गया था? तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया गया था। केंद्रीय विधानमंडल सर्वप्रथम किस अधिनियम द्वारा द्विसदनीय बनाया गया था? तो उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम द्वारा बनाया गया था द्विसदनीय। कार्बन डेटिंग विधि किसकी आयु निर्धारित करने के लिए अपनाई गई है? तो जीवाश्मों की आयु निर्धारित करने के लिए अपनाई गई है। अत्यधिक शराब का सेवन करने से शरीर का कौन सा अंग विशेष रूप से प्रभावित होता है? तो यकृत या लीवर। शरीर में रक्त बैंक कहाँ का काम कौन सा अंग करता है? तो तिल्ली रक्त बैंक का काम करती है। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो क्वांटोसोम कहलाती है। शरीर में रक्त की सफेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? तो शरीर की बीमार शरीर को बीमारियों से बचाना। मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो दो चैम्बर होते हैं, दो प्रकोष्ठ होते हैं। मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थों को पृथक करने का कार्य कौन करता है? तो जो है आपका किडनी करती है। चालीस वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित अप्सरा क्या है? तो अप्सरा जो है कि न्यूक्लियर रिएक्टर है। डायनेमो का कार्य क्या है? तो या, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। डी से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया जाता है? तो रेडियम प्राप्त किया जाता है। समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वैलों वलय क्यों नहीं होते? क्योंकि यहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं पाई जाती है। वृद्धावस्था का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो जेरोंटोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। डोलोमाइट किसका अयस्क है? तो डोलोमाइट कैल्शियम और मैग्नीशियम का अयस्क है। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन होता है? तो विटामिन सी पाया जाता है। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो ऑडियोमीटर कहलाता है। दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है? तो जीवाणु के द्वारा होता है दूध का खट्टा होना। श्वेत प्रकाश के वर्णक्रम में प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलन होने वाला कौन सा रंग है? तो बैगनी रंग है। रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक क्या होता है? तो फ्रियोन एक प्रशीतक होता है। गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का कारण क्या है? तो मेलेनोफोर नामक असंख्य जो है रंग द्रव्य कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो सेलुलोज सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। दूध से दही बनाने में कौन सा बैक्टीरिया सहायक होता है? तो लैक्टोबैसिलस सहायक होता है। किस अंग के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है? तो किडनी के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या है? तो प्रमस्तिष्क सबसे बड़ा भाग है। साइकिल चलाने पर लगने वाला झटका किसके संरक्षण का उदाहरण है? तो रेखीय संवेग के संरक्षण का उदाहरण है। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक कौन है? तो हरगोविंद खुराना जी। चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने का कारण क्या है? तो वह सभी गैसों का वर्ग माध्य मूल वेग उसके पलायन वेग से अधिक है, इसलिए। किस एक कोशीय शैवाल का उपयोग अंतरिक्ष में खाद की समुचित पूर्ति के लिए किया जाता है? तो क्लोरेला का प्रयोग किया जाता है। प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? तो आइसोप्रीन का बहुलक है प्राकृतिक रबड़। द्रव्य की चौथी अवस्था क्या कहलाती है? तो प्लाज्मा कहलाती है। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो 7.4 होता है। प्रकाश तरंगों के किस गुण के, किस गुण से उसके अनुप्रस्थ होने का प्रमाण मिलता है? तो ध्रुवण के कारण उसके अनुप्रस्थ होने का प्रमाण मिलता है। एक वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र कहाँ होता है? तो वलय वृत्त के केंद्र पर स्थित होता है। खनिज संरचना की दृष्टि से हीरा क्या है? तो हीरा एक कार्बन कहलाता है। ग्रह गति का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो केपलर ने ग्रह गति का सिद्धांत प्रतिपादित किया। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो नाभिकीय संलयन पर कार्य करता है। प्रोटॉन की खोज किसने की है? तो रदरफोर्ड ने प्रोटॉन की खोज की है। कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? तो पानी तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? तो हीरे के भार का मात्रक होता है कैरेट। गैल्वनीकृत लोहे का पर किसका लेपन होता है? जिंक का लेपन होता है गैल्वनीकृत लोहे पर। प्रत्यावर्ती धारा की माप किस यंत्र से की जाती है? तो तप्त तार अमीटर से प्रत्यावर्ती धारा की माप की जाती है। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाते हैं? डॉक्टर सी वी रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग किस बीमारी की रोकथाम के लिए किया जाता है? तो गलगंड के लिए किया जाता है। विद्युत मोटर का कार्य क्या है? तो विद्युत मोटर का कार्य विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करना। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो क्वांटोसोम कहलाती है। पृथ्वी का औसत घनत्व क्या है? 5.5 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। सूर्य सदैव पूर्व में निकलता है, इसका कारण क्या है? तो क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। पौधों में वाष्पोत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो पोटोमीटर का प्रयोग किया जाता है। लेड रेड का रासायनिक सूत्र क्या है? तो P B three O four lead red का रासायनिक सूत्र है। मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? तो कोलन में बैक्टीरिया, बैक्टीरिया द्वारा होता है। फाइकोलॉजी के तहत विज्ञान की किस शाखा का अध्ययन होता है? तो शैवालों का अध्ययन होता है। मेनिनजाइटिस नामक रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मस्तिष्क प्रभावित होता है। मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनने का कारण क्या है? तो हेपेरिन की उपस्थिति रक्त का थक्का नहीं बनने का कारण है। चाय बनाने के लिए प्रयुक्त विद्युत द्वारा केटली में पानी किस विधि से गर्म होता है? तो कन्वेंशन विधि से गर्म होता है। वृद्धों के चिकित्सा शास्त्रीय अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो गैरियाट्रिक्स कहा जाता है वृद्धों के चिकित्सा शास्त्रीय अध्ययन को।
हाइपोग्लाइसेमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? तो ग्लूकोज की कमी से होता है। H T L V second नामक वायरस से कौन सा रोग फैलता है? तो एड्स रोग फैलता है। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि है। एंजाइम मूलतः क्या होते हैं? तो एंजाइम प्रोटीन होते हैं। पित्त का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? तो यकृत या लीवर में होता है। कृष्ण छिद्र सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? तो एस चंद्रशेखर ने प्रतिपादित किया। साइनोकोबाल्मिन क्या है? तो विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबाल्मिन है। Tetra ethyl lead T E L petrol में क्यों मिलाया जाता है? तो क्योंकि एंटी नॉकिंग रेटिंग को बढ़ाने के लिए मिलाया जाता है। हीरे की चमक होती है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरे की चमक होती है। आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है तो हाइग्रोमीटर से आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है। रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है तो वास्तविक उल्टा और वस्तु से छोटा होता है। पोलियो का टीका सर्वप्रथम किसने तैयार किया? तो जॉन साल्क ने सबसे पहले पोलियो का टीका तैयार किया। गोबर गैस का मुख्य संगठक क्या है? तो मीथेन गोबर गैस का मुख्य संगठक है। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो क्वांटोसोम कहलाती है। न्यूटन प्रति किलोग्राम किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो त्वरण का मात्रक है न्यूटन प्रति किलोग्राम। गाइटर नामक रोग शरीर में किसकी कमी के कारण होता है? तो आयोडीन की कमी के कारण गाइटर नामक रोग होता है। वायरोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो विषाणु का अध्ययन किया जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का रासायनिक नाम है। सामान्य व्यक्ति की अनुशीलक रक्तदाब कितना होता है? अनुशीलक मतलब डायसिस्टोलिक, तो डायसिस्टोलिक 80 एमएम पारे के बराबर। श्वेत प्रकाश के प्रिज्म द्वारा बने वर्णक्रम में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? तो बैंगनी रंग का विचलन सबसे अधिक होता है। कैलोमल क्या होता है? तो मर्क्यूरस क्लोराइड कैलोमल होता है। सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो मर्क्यूरिक सल्फाइड एच जी एस। झूठा सोना फूल्स गोल्ड कहलाता है तो प्रकृति में पाए जाने वाला आयरन सल्फाइड या आयरन पायराइट्स। पैंक्रियाटिक जूस में पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो ट्रिप्सिन एंजाइम पाया जाता है। आंतों में प्रोटीनों को अमीनो अम्ल में अपघटित करने में उत्प्रेरक होता है तो पेप्सिन एंजाइम उत्प्रेरक होता है। एस्ट्रोडी क्या है? तो ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाला जापानी एक्सरे उपग्रह एस्ट्रोडी है। ध्रुव तारा आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है जबकि अन्य तारे नहीं, इसका कारण क्या है? तो ध्रुव तारा का पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की दिशा में स्थित होना। मनुष्य हृदय में सामान्यतः प्रति मिनट कितनी बार स्पंदन होता है? तो बहत्तर बार स्पंदन होता है। स्फिग्मोमैनोमीटर नामक यंत्र से क्या मापते हैं? तो रक्त का दाब मापते हैं। सन 1902 में कार्ल लैंडस्टीनर ने किसकी खोज की थी? तो रक्त समूह की खोज की थी। समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है? कि जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? तो नाइट्रोजन का प्रमुख यौगिक है। इथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जानवरों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है उनके सामान्य वातावरण में। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला विज्ञान के क्षेत्र में कौन थी? तो वह उनका नाम था मैडम क्यूरी। 1930 भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में। पानी में सुई तो डूब जाती है जबकि भारी समुद्री जहाज तैरते रहते हैं, इसका कारण क्या है? तो जहाज के डूबे भाग से हटाए गए पानी का भार सारे जहाज के बराबर होता है।
और इसीलिए यह प्लवन करता रहता है। बल्कि सुई द्वारा हटाए गए पानी का भार सुई के भार से कम होता है, इसलिए सुई डूब जाती है। का स्वदेश निर्मित दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह कौन सा है? तो इनसेट टू ए। सूर्य के प्रकाश की सहायता से शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? तो विटामिन डी का निर्माण होता है। हैली पुच्छा तारा प्रतिवर्ष कितने कि, प्रति कितने वर्ष बाद दिखाई देता है? तो छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है। किन तरंगों की सहायता से चमगादड़ें रात में भी सुरक्षित उड़ती हैं? तो पराश्रव्य तरंगों की सहायता से उड़ती हैं सुरक्षित। एचआईवी विषाणु से कौन सा रोग होता है? तो आपका एड्स रोग होता है। रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो विटामिन के सहायक होता है। एम्पियर सेकेंड मात्रक है तो आवेश की मात्रा का मात्रक है। लाफिंग गैस नाइट्रस ऑक्साइड को कहा जाता है। डार्क एवेंजर क्या है? एक प्रकार का प्रमुख कंप्यूटर वायरस है। शरीर का सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? तो वक या किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना अधिक कठिन क्यों होता है? क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है इसलिए। लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती हैं? तो क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाने के कारण उसका आवर्तकाल बढ़ जाता है, जिससे घड़ी सुस्त हो जाती है। ऊंचे स्थानों पर पानी 100 डिग्री से कम ताप पर क्यों बलता है? क्योंकि वहां वायुमंडलीय दाब कम होता है। पीतल मिश्र धातु है किसकी? तो पीतल जो है जस्ता और तांबे की मिश्र धातु है। गैसों के दाब ज्ञात करने वाला यंत्र कौन सा होता है? तो मैनोमीटर से गैसों का दाब ज्ञात किया जाता है। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ट्राम्बे में स्थित पांचवें न्यूक्लियर का नाम क्या है? तो ध्रुव नाम का न्यूक्लियर है पांचवें नंबर का। बाह्य चुंबकीय पदार्थ प्रभाव प्रभावों से वैज्ञानिक यंत्रों की रक्षा कैसे की जाती है? तो लोह कवर में रखकर की जाती है। परमाणु बिजली घरों में किस प्रकार की न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है? तो न्यूक्लियर संलयन होता है, नाभिकीय संलयन होता है। रेडियो कार्बन तिथि निर्धारित विधि का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए किया जाता है। हाइड्रोफाइट्स किसे किन्हें कहते हैं? तो जलीय पौधों को हाइड्रोफाइट्स कहा जाता है। तेल का जल में जल के तल पर फैल जाने का क्या कारण है? तो तेल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा कम होने के कारण। पेंसिल का लेड होता है तो ग्रेफाइट का बना होता है पेंसिल का लेड। दो समांतर दर्पणों के बीच रखी हुई वस्तु के कितने प्रतिबिंब प्रतिबिंब कहाँ बनता है, कितने प्रतिबिंब बनते हैं? तो अनंत प्रतिबिंब बनते हैं। स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन के अभाव से होता है? तो विटामिन सी के अभाव से होता है। सबसे भारी धातु कौन सी है? तो ओस्मियम सबसे भारी धातु की कहलाती है। विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन है? तो चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक है। ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो डेसिबल ध्वनि को मापने की इकाई है। स्टेनलेस स्टील किन धातुओं को मिश्रण मिश्रित करके बनाया जाता है? तो क्रोमियम, लोहा और निकल को मिश्रित करके बनाया जाता है। वनस्पति विज्ञान की उस शाखा का क्या नाम है जिसमें शैवाल या एल्गी का अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में शैवाल या एल्गी का अध्ययन किया जाता है। दूध से दही बनाने वाले जीवाणु का नाम क्या है? तो बैक्टीरियम लैक्टिसी एसिडाइट। हीरे की चमक का कारण क्या है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन हीरे की चमक का कारण है। विद्युत तीव्रता का मात्रक क्या है? तो न्यूटन प्रति कूलाम विद्युत तीव्रता का मात्रक है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो टोकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम है। भारी जल हैवी वाटर क्या है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड भारी जल की श्रेणी में आता है, भारी जल कहते हैं। डी टू इसका सूत्र है। ट्रैकमा रोग किस अंग से संबंधित है? तो ट्रैकमा रोग जो होता है आंख से संबंधित रोग है। हेपेटाइटिस बी वायरस किस प्रमुख रोग के लिए जिम्मेदार है? तो पीलिया के लिए जिम्मेदार है हेपेटाइटिस बी।
एपिलेप्सी रोग का संबंध किससे? तो नाड़ी संस्थान से एपिलेप्सी रोग का संबंध है। ए बी रक्त समूह वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्ति को रक्त ग्रहण कर का ग्रहण कर सकता है? तो ए बी ए बी तथा ओ रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त ग्रहण कर सकता है। गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ट्रिटिकम एस्टिकम तथा ट्रिटिकम वल्गेरिया वल्गेयर। ऑक्सिले ऑक्सिलेनोमीटर से क्या मापा जाता है? तो ऑक्सिलेनोमीटर से पौधों की रेखीय वृद्धि मापी जाती है। ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता पर चालकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो अल्प जो है चालकता बढ़ जाएगी। मनुष्य की श्रव्यता की सीमा कितनी होती है? तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक श्रव्यता की सीमा होती है। कैलोमेल का रासायनिक नाम क्या है? तो मर्क्यूरस क्लोराइड कैलोमेल का रासायनिक नाम है। चेचक के टीके की खोज किसने की? तो एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की है। दूध एक आदर्श आहार है, लेकिन इसमें किस तत्व की कमी होती है? तो आयरन और कॉपर की कमी होती है दूध में। मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण है। मनुष्य में गैस्ट्रिक रस किस अंग से स्रावित होता है? तो आमाशय से गैस्ट्रिक रस जो है स्रावित होता है। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक कौन है? तो डार्विन ने ये पुस्तक लिखी है। प्रोसेसर की गति किस मात्रक से मापी जाती है? तो मेगा या गीगाहर्ट्ज से प्रोसेसर की गति मापी जाती है। डीटीपी का टीका बच्चों को किन रोगों से रक्षा के लिए लगाया जाता है? टिटनेस, डिप्थीरिया और हुपिंग कफ से जो है रक्षा के लिए लगाया जाता है। गामा किरणों पर किस प्रकार का आवेश होता है? तो किसी प्रकार का आवेश नहीं होता गामा किरणों पर। दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु का सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? तो दूसरे नंबर का प्रतिबिंब सबसे अधिक चमकीला होगा। मनुष्य में दाद रोग के रोग कारक कवक का नाम क्या है? तो माइक्रोस्पोरम से दाद होता है। यूरेनियम के नाभिक विघटन में अंततः क्या प्राप्त होता है? तो यूरेनियम के नाभिकीय विघटन में अंततः सीसा प्राप्त होगा। स्वचालित ब्लेड, स्वचालित ब्रेक मतलब हाइड्रोलिक ब्रेक जो होते हैं किस नियम के आधार पर बने होते हैं? तो ये पास्कल के नियम पर आधारित होते हैं। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया? तो कॉर्नबर्ग ने डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाला हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? तो हाइपो जो होता है वो सोडियम थायोसल्फेट होता है। मधुमेह के रोगी के पेशाब में कितनी किसकी अधिकता होती है? तो शर्करा की अधिकता होती है मधुमेह के रोगी के पेशाब में। भोपाल गैस दुर्घटना में मिक एम आई सी का रिसाव हुआ था, इस गैस का पूरा नाम क्या है? तो मिथाइल आइसोसाइनेट इस गैस का पूरा नाम है। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलने पर कमरे के ताप पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो तापमान बढ़ जाएगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा। हरा कसीस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो F E S O four into seven H two. प्रति 100 ग्राम भैंस के दूध में कितनी ऊर्जा होती है? तो लगभग 90 कैलोरी ऊर्जा होती है। वयस्क मनुष्य में हृदय चक्र का स्तर, समय कितना होता है? तो 0.8 सेकंड में आपका हृदय धड़कता है। हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है हाइग्रोमीटर से। हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो हाइड्रोमीटर से आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है।
रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? तो P B three O four red lead का रासायनिक सूत्र है। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? तो चीनी एक कार्बोहाइड्रेट सुक्रोज है। किस खनिज को बेवकूफों का सोना कहा जाता है? तो पायराइट को बेवकूफों का सोना कहा जाता है। एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है तो बुखार कम करने के लिए एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है। वॉटसन व क्रिक को जीव विज्ञान की किस शाखा की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? डीएनए के डबल हेलिक्स मॉडल के लिए वॉटसन और क्रिक को नोबेल पुरस्कार मिला था। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है। विश्व की सबसे मीठ बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो एंजल जलप्रपात विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर कौन सी है? तो स्वेज नहर विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर है। संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है। किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो यूरोप महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? तो अफ्रीका में एटलस पर्वत स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। सेशेल्स द्वीप कहाँ स्थित है? तो हिंद महासागर में सेशेल्स द्वीप स्थित है। किस द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है? तो हवाई द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल थार का मरुस्थल है। विश्व का सबसे बड़ा शांति मरुस्थल शीत मरुस्थल कौन सा है? तो सबसे बड़ा शीत मरुस्थल है गोबी मरुस्थल। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर विश्व का सबसे छोटा महासागर है। विश्व का सबसे बड़ा व्यस्त बंदरगाह किसे माना जाता है? तो रॉटरडैम को विश्व का सबसे बड़ा व्यस्त बंदरगाह माना जाता है। विश्व की सर्वाधिक झील, गहरी झील कौन सी है? तो बैकाल झील सबसे गहरी झील है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित। नौकायान झील कौन सी है? तो टिटिकाका सबसे ऊपर स्थित ऊंचाई पर स्थित नौकायान झील है। पृथ्वी का, पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल कौन सा है? तो मृत सागर सबसे गहरा स्थल है पृथ्वी पर। एंजल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कोरोनी नदी पर एंजल जलप्रपात स्थित है। क्रा नहर किस देश में स्थित है? थाईलैंड में स्थित है क्रा नहर। विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो सात महाद्वीप हैं विश्व में। किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है? तो एशिया महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है। यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी, तो वोल्गा नदी सबसे लंबी नदी है जो कि यूरोप महाद्वीप पर बहती है। दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? तो अंटार्कटिका में दक्षिण गंगोत्री स्थित है। दक्षिण गंगोत्री आखिर है क्या? कमेंट करके बताइए दक्षिण गंगोत्री क्या है। सन सिटी अवस्थित है तो दक्षिण अफ्रीका में अवस्थित है सन सिटी। हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मेडागास्कर हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप है। भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मध्य अंडमान भारत का सबसे बड़ा द्वीप है। गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो मंगोलिया में स्थित है गोबी मरुस्थल। कालाहारी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो बोत्सवाना में स्थित है कालाहारी मरुस्थल। विश्व में शीत मरुस्थलों को किस नाम से जाना जाता है? तो टुंड्रा बोलते हैं शीत मरुस्थलों को, टुंड्रा।
अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग कौन सा है? तो प्यूर्टो रिको ट्रेंच, ये अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है। <clears throat> समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग कितना प्रतिशत घेरे हुए? तो सत्तर प्रतिशत है समुद्र पृथ्वी पर। विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सागर तो दक्षिणी चीन सागर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सागर है। किसे पाँच सागरों का पत्तन कहा जाता है? तो मॉस्को को पाँच सागरों का पत्तन या फिर बंदरगाह कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। बायोमा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो जैरे नदी पर स्थित है बायोमा जलप्रपात। पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है? तो कोलोन पत्तन स्थित है पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर। पनामा नहर के दक्षिणी सिरे पर स्थित पत्तन का नाम क्या है? तो पनामा नाम का पत्तन स्थित है दक्षिणी सिरे पर। किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो अंटार्कटिका, अंटार्कटिक को श्वेत महाद्वीप कहा जाता है। किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है? तो अंटार्कटिका की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है। कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। महाद्वीप कैसे अलग हुए? तो जो है विवर्तनिकी, विवर्तनिक क्रिया द्वारा महाद्वीप अलग हुए। द्वीपों की सर्वाधिक संख्या किस महासागर में देखने को मिलती है? तो प्रशांत महासागर में द्वीपों की सर्वाधिक संख्या है। कौन सा देश सबसे ज्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना है? तो इंडोनेशिया सबसे ज्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना हुआ देश है। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो अमेरिका, अफ्रीका में स्थित है सहारा मरुस्थल। किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? तो आर्कटिक महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है। सबसे लवणीय सागर कौन सा है? तो मृत सागर सबसे लवणीय सागर है। हिंद महासागर और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो बाब अल मंदेब संधि हिंद महासागर और लाल सागर को जोड़ती है। सर्वाधिक संख्या में स्थल देश किस महाद्वीप में है? तो सर्वाधिक संख्या में स्थल देश जो है वो अफ्रीका में है। अफ्रीका के रुम सागरीय तट पर कौन सा बंदरगाह है? तो सिकंदरिया बंदरगाह है रुम सागरीय तट पर अफ्रीका के। हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो हम्बनटोटा बंदरगाह श्रीलंका में स्थित है। विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील कौन सी है? तो वॉन झील विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है। समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील कौन सी है? तो मृत सागर समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील है। विक्टोरिया झील अवस्थित है तो पूर्वी अफ्रीका में स्थित है विक्टोरिया झील। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो विक्टोरिया झील अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। नियाग्रा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो सेंट लॉरेंस नदी पर स्थित है नियाग्रा जलप्रपात। पनामा जल डमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा था तो हमबोल्ट ने रखा था पनामा जल डमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार।
किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? तो एशिया महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? तो अंटार्कटिका को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है। एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। कौन सा महाद्वीप मरुस्थल विहीन है? तो यूरोप महाद्वीप मरुस्थल विहीन है। अल गैजीरा रेगिस्तान किस देश में है? तो ये सूडान में है अल गैजीरा। मारियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित सबसे गहरा ट्रेंच है? तो प्रशांत महासागर में स्थित है मारियाना ट्रेंच। काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? तो रूस के दक्षिण में स्थित है ब्लैक सी या काला सागर। विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो मैक्सिको की खाड़ी विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी कहलाती है। विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? तो डेविस जल संधि विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है। कौन सा बंदरगाह यूरोपोर्ट के नाम से जाना जाता है? तो आपका रोटरडम बंदरगाह यूरोपोर्ट कहलाता है। यूरोप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बंदरगाह रोटरडम किस देश में स्थित है? तो ये नीदरलैंड में स्थित है। कौन सा सागर ईरान की सीमा को स्पर्श करता है? तो कैस्पियन सागर ईरान की सीमा को स्पर्श करता है। किस महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है। कौन सा द्वीप नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? तो उत्तर अमेरिका को नई दुनिया के नाम से जाना जाता है। किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है? तो दक्षिणी अमेरिका को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है। एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो माउंट एवरेस्ट एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है क्षेत्रफल और आयतन के हिसाब से। किस देश की तटीय रेखा विश्व की सबसे लंबी है? तो कनाडा की तटीय रेखा विश्व की सबसे लंबी है। स्टैनली जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कांगो नदी पर स्टैनली जलप्रपात है। सुएज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो भूमध्य सागर को लाल सागर से सुएज नहर जोड़ती है। किस महाद्वीप में सरीसृप प्राणी नहीं पाए जाते? तो अंटार्कटिका में सरीसृप प्राणी नहीं पाए जाते। संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप कौन सा है? तो दक्षिणी, दक्षिण अमेरिका संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है। कालीमंतान द्वीप किस द्वीप का अंग है? तो कालीमंतान जो है ये बोर्नियो द्वीप का अंग है। भारत के दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? तो ग्रेट निकोबार भारत का दक्षिणतम द्वीप है। कौन सा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है? तो जावा जो है इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है। भारत एवं बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो न्यूमर द्वीप को लेकर भारत और बांग्लादेश में विवाद है। न्यूबियन मरुभूमि कहाँ स्थित है? तो सूडान में न्यूबियन मरुभूमि स्थित है। कौन उष्ण मरुस्थल का उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता? तो गोबी मरुस्थल जो है उष्ण मरुस्थल का उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता। सैलीबीच सागर कहाँ स्थित है? तो आर्कटिक महासागर में सैलीबीच सागर स्थित है। पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो भारत और श्रीलंका को अलग करती है पाक जल संधि। भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली जल संधि कौन सी है? तो जिब्राल्टर जल संधि जोड़ती है।
कौन सी एक झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो विक्टोरिया झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? तो जैम्बेजी नदी से संबंधित है विक्टोरिया जलप्रपात। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। स्वेज नहर के खुलते ही किसके बीच समुद्री यात्रा का मार्ग छोटा हो गया? तो लंदन चेन्नई के बीच समुद्री यात्रा का मार्ग छोटा हो गया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर <clears throat> कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है? तो मकर रेखा गुजरती है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर। किस द्वीप को अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो आइसलैंड को अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है। जापान का नागासाकी नगर किस द्वीप पर स्थित है? तो क्यूशु द्वीप पर स्थित है। सोनोरन महा मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो सोनोरन मरुस्थल मैक्सिको में स्थित है। रुब अल खाली किस देश का मरुस्थल है? तो सऊदी अरब का एक मरुस्थल है रुब अल खाली। महासागरों की सर्वाधिक गहराई कितने मीटर है? तो 11033 मीटर है महासागरों की सर्वाधिक गहराई। कौन सा सागर स्थलरुद्ध है? अरल सागर एक स्थलरुद्ध है। हारमुज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो ईरान और <coughs> यूएई को अलग करती है हारमुज जल संधि। जाफना प्रायद्वीप तथा श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास कौन सा एलिफेंटा पास है? याद रखिएगा। जिब्राल्टर जल संधि किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करती है? तो स्पेन और मोरक्को को अलग करती है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दो स्थल अवरुद्ध देश कौन से हैं? तो पराग्वे और बोलीविया। ग्वादर पत्तन किस देश में है? तो पाकिस्तान में स्थित है ग्वादर पत्तन। कैस्पियन सागर कहाँ स्थित है? तो रूस और ईरान के बीच में स्थित है कैस्पियन सागर। किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? तो फिनलैंड को हजार जो है झीलों की भूमि कहा जाता है। कौन सी झील हनीमून लेक कहलाती है? तो टिटिकाका झील हनीमून लेक कहलाती है। नियाग्रा जलप्रपात किन दो झीलों के मध्य स्थित है? तो ईरी और ओंटारियो, इन दोनों के मध्य स्थित है नियाग्रा जलप्रपात। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। सू नहर किसको जोड़ती है? तो सुपीरियर झील और <clears throat> हुइरन झील को जोड़ती है सू नहर। किस महाद्वीप को उसके काफी बड़े भाग में वर्षा की कम मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है। कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्टस किसे कहते हैं? तो एशिया को कहा जाता है। कौन से दो महाद्वीप एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब प्रस्तुत करते हैं? तो दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब प्रस्तुत करते हैं। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वो सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो माउंट कोसियुको सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है ऑस्ट्रेलिया का। यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है तो आल्प्स पर्वतमाला यूरोप की पर्वतमाला है, श्रृंखला है। जापान की राजधानी टोक्यो किस द्वीप पर स्थित है? तो होन्शु द्वीप पर स्थित है जापान की राजधानी टोक्यो। सेंकाकू द्वीप के स्वामित्व का विवाद किन दो देशों के बीच में है? तो चीन और जापान लड़ रहे हैं सेंकाकू द्वीप के लिए। दस्त ए काबिर मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो ये ईरान में स्थित है।
मरुद्वीप किससे संबंधित है? तो रेगिस्तान से संबंधित है मरुद्वीप। विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल कौन सा है? तो टकला मकान मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल है। कौन सा महासागर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता? तो हिंद महासागर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता। उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? तो प्रशांत महासागर स्थित है उत्तर अमेरिका के पश्चिम में। कौन सा सागर महासागरीय मरुभूमि के रूप में अभिहित किया जाता है? तो सारगैसो सागर <clears throat> अभिहित किया जाता है। विश्व में किस खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? तो हडसन की खाड़ी की रेखा सर्वाधिक लंबी है। कौन सा जल डमरू मध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को पृथक करता है? तो बॉस जल डमरू मध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को पृथक करता है। बेरिंग जल डमरू मध्य अलग करता है तो आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से अलग करता है। कौन सा एक जल डमरू मध्य अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो बैरिंग जल डमरू मध्य अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है। मत्साबा बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? तो ये इरिट्रिया में स्थित है मत्साबा बंदरगाह। और ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन, चाबहार पोर्ट कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो ये ईरान में विकसित किया जा रहा है चाबहार पोर्ट। कौन सा देश युग्म अरल सागर के किनारे है? तो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान ये दोनों अरल सागर के किनारे हैं। विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य स्थित है? तो तंजानिया, कीनिया और युगांडा के मध्य स्थित है विक्टोरिया झील, जो कि बहुत फेमस है। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में स्थित है? तो वेनेजुएला में विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात स्थित है, जिसका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। सुएज नहर कब बनकर तैयार हुई थी? तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में सुएज नहर बनकर तैयार हो गई थी। सुएज नहर की लंबाई कितनी है कुल? तो एक सौ अड़सठ किलोमीटर सुएज नहर की लंबाई है। कौन सा महाद्वीप पूर्णतः बर्फ से ढका हुआ है? तो अंटार्कटिका पूर्णतः बर्फ से ढका हुआ महाद्वीप है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो माउंट एकाकांकुआ सबसे ऊंचा दक्षिणी अमेरिका का पर्वत शिखर है। अफ्रीका महाद्वीप के सर्वोच्च पर्वत शिखर बताइए। तो माउंट किलिमंजारो, आपने किलिमंजारो का नाम बहुत सुना होगा, ये अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो विक्टोरिया झील अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। विश्व में मैदानों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? तो यूरोप में विश्व में सबसे ज्यादा मैदानों का विस्तार है। कौन सा द्वीप द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया को द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? तो अफ्रीका को अंध महाद्वीप कहा जाता है। किस महाद्वीप को विकास की अधिक संभावना की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है? तो एशिया महाद्वीप को भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है। किस महाद्वीप का विस्तार उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी, पश्चिमी सभी गोलार्धों में है? तो अफ्रीका महाद्वीप का विस्तार है सभी गोलार्धों में। किस महाद्वीप से होकर कर्क रेखा, विषुवत रेखा, मकर रेखा तीनों रेखाएं गुजरती हैं? तो अफ्रीका महाद्वीप ऐसा है जिसे कर्क, विषुवत और मकर
तीनों रेखाएं गुजरती हैं, है ना। क्वेश्चन थोड़ी हटके और थोड़ी टफ। किस महाद्वीप में ज्वालामुखी का सर्वथा अभाव पाया जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया में ज्वालामुखी कम है। विश्व की सबसे लंबी घाटी किस महाद्वीप में है? तो अफ्रीका महाद्वीप में विश्व की सबसे लंबी घाटी है। किस द्वीप का प्राचीन नाम सैंडविच द्वीप है? तो हवाई द्वीप का प्राचीन नाम सैंडविच द्वीप है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता किस द्वीप पर स्थित है? तो जावा द्वीप पर स्थित है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता। जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो होन्शू द्वीप जापान का सबसे बड़ा द्वीप है और होन्शू द्वीप पर ही जापान की राजधानी स्थित है। जापान की राजधानी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए जरा क्या है। बैरन आइलैंड कहाँ है? तो बैरन आइलैंड, आइलैंड अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। कौन सा द्वीप ज्वालामुखी मूल का है? तो यूरोनियन द्वीप जो है ज्वालामुखी मूल का है। दक्षिणी कैलिफोर्निया में कौन सा मरुस्थल फैला हुआ है? तो मोजेव मरुस्थल दक्षिणी कैलिफोर्निया में फैला हुआ है। पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का कितना भाग रेगिस्तान है? तो पांचवा भाग रेगिस्तान है। किस महासागर में जो है सेलेश, सेशेल्स गणराज्य स्थित है? तो सेशेल्स गणराज्य हिंद महासागर में स्थित है। एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं? तो बेरिंग जलडमरू मध्य के द्वारा एशिया तथा उत्तरी अमेरिका पृथक होते हैं। सुंडा जल संधि दो देशों के बीच है, उनमें से एक द्वीप जावा है और दूसरा द्वीप कौन सा है? तो सुमात्रा और जावा के बीच है सुंडा जल संधि। अफ्रीका महाद्वीप, अफ्रीकी महाद्वीप में कौन सी झील भूमध्य रेखा पर स्थित है? तो न्यासा नामक झील है जो कि भूमध्य रेखा पर स्थित है। पनामा नहर व्यापारिक दृष्टि से स्वेज नहर की अपेक्षा कम महत्वपूर्ण है क्योंकि घने आबाद देशों का व्यापार पनामा नहर के द्वारा नहीं होता। कील नहर किसको जोड़ती है? तो उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है कील नहर। जापान का सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? तो शिशोकू द्वीप सबसे छोटा द्वीप है जापान का। पोटागोनिया मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो अर्जेंटीना में स्थित है पोटागोनिया मरुस्थल। सेचुरा मरुभूमि किस देश में है? तो पेरू में है सेचुरा मरुभूमि। तकला मकान मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो चीन में स्थित है तकला मकान मरुस्थल। किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो प्रशांत महासागर में प्रवाल भित्ति बहुत भर भर के है, प्रमुख विशेषता है। क्षेत्रफल के अनुसार महासागरों का सही अवरोही क्रम, मतलब सबसे पहले बड़ा, उसके बाद छोटा, फिर छोटा, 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 सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर, उसके बाद है अटलांटिक महासागर, उसके बाद आता है हिंद महासागर का नंबर, फिर आर्कटिक महासागर का नंबर। विश्व का सबसे चौड़ा महाद्वीप मग्न तट किस महासागर में स्थित है? तो आर्कटिक महासागर में सबसे चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट है। कौन सा महासागर उत्तर दिशा में एशिया महाद्वीप द्वारा अवरोधित है? तो हिंद महासागर उत्तर दिशा में एशिया महाद्वीप द्वारा अवरोधित है। कौन सा महासागर एक ओर एशिया को तथा दूसरी ओर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श करता है? तो प्रशांत महासागर एशिया और उत्तर अमेरिका को स्पर्श करता है। अग्नि वलय रिंग ऑफ फायर की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? तो प्रशांत महासागर में अग्नि वलय या रिंग ऑफ फायर है। कौन सी जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को समानांतर स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर बेरिंग जल संधि है। मलक्का जल संधि किन दो सागरों को संयुक्त करती है? तो अंडमान सागर तथा दक्षिणी चीन सागर को मलक्का जल संधि संयुक्त करती है। जल डमरू मध्य क्या कहलाता है? तो दो सागरों को मिलाने वाली सकरी जलधारा जो है जल डमरू मध्य कहलाती है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश कौन सा है? तो कजाकिस्तान सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश है। स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित पत्तन युग्म कौन सा है? तो स्वेज और पोर्ट सईद, ये दोनों स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित हैं। स्वेज नहर के उत्तरी प्रवेश द्वार पर स्थित बंदरगाह कौन सा है? तो पोर्ट सईद उत्तरी प्रवेश द्वार है। विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील वॉन झील किस देश में है? तो तुर्की में स्थित है वॉन झील। वह सागर कौन सा है जो भूबंद है? अरल सागर भूबंद है। नियाग्रा जलप्रपात कहां पर स्थित है? तो यूएसए में नियाग्रा जलप्रपात स्थित है। स्वेज नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है? तो पोर्ट सईद स्वेज नहर के उत्तरी सिरे पर स्थित पत्तन है। सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो मौलिक अम्ल पाया जाता है सेब में। इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? टार्ट्रिक अम्ल पाया जाता है इमली में। दूध दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो लैक्टिक अम्ल पाया जाता है दूध दही में। सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक अम्ल पाया जाता है सिरके में। लाल चींटी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? तो फॉर्मिक अम्ल होता है लाल चींटी के डंक में। नींबू व खट्टे पदार्थों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो साइट्रिक अम्ल नींबू व खट्टे पदार्थों में पाया जाता है। टमाटर के बीज में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है टमाटर के बीज में। किडनी की पथरी को क्या कहते हैं? तो कैल्शियम ऑक्सलेट कहा जाता है किडनी की पथरी को। प्रोटीन पाचन में कौन सा अम्ल सहयोगी है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्रोटीन के पाचन में सहयोगी होता है। साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो साइलेंट वैली केरल में स्थित है। अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? गुरुग्राम हरियाणा में है अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये तिरुवनंतपुरम में स्थित है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो नई दिल्ली में भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो कटक उड़ीसा में केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान। हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? तो भारत में होगा 2023 हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन। हॉकी का जादूगर किसे कहते हैं? तो मेजर ध्यानचंद जी को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? तो ग्रीन हाउस गैस से क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? तो ओजोन परत संरक्षण से मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध है। रामसर कन्वेंशन का संबंध किससे है? तो आर्द्र भूमि के संरक्षण से रामसर कन्वेंशन का संबंध है।
स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था? तो 1912 ईस्वी में स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था। विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो वॉशिंगटन डीसी में विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है। एशियाई विकास बैंक एडीबी का मुख्यालय कहां पर है? तो मनीला में एडीबी का मुख्यालय है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहां पर है? तो ये नैरोबी जो कि केन्या में पड़ता है वहां पर स्थित है। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहां पर है? तो जेनेवा में विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय है। यूनेस्को का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहां पर है? तो एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय लंदन में स्थित है। पेट्रोलियम उत्पादक देशों का संगठन ओपेक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो वियना में ओपेक का मुख्यालय स्थित है। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहां पर है? तो पेरिस में आर्थिक सहयोग और विकास का विकास संगठन का मुख्यालय है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ का मुख्यालय कहां पर है? तो जिनेवा में आईएलओ का मुख्यालय है। फैल्कॉन नाइन रॉकेट किस जो है स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया? तो स्पेस एक्स। कमेंट करके बताइए स्पेस एक्स के मालिक, हंड्रेड परसेंट पता होना चाहिए आपको, लिख के ले लो, आएगा आपके एग्जाम में स्पेस एक्स के मालिक आता रहता है, बहुत ही ज्यादा सुर्खियों में रहते हैं। होप मिशन किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया? तो होप मिशन जो है संयुक्त अरब अमीरात यूएई के द्वारा लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा। सैटेलाइट किस व्हीकल द्वारा लॉन्च किए जाते हैं? तो पीएसएलवी के द्वारा सैटेलाइट व्हीकल जो है, है लॉन्च किए जाते हैं सैटेलाइट्स। शिपकिला दर्रा कहां पर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में शिपकिला दर्रा स्थित है। किस दर्रे से सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है? तो शिपकिला दर्रे से होते हुए ही सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम राज्य में नाथुला दर्रा स्थित है। बोमडिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में बोमडिला दर्रा स्थित है। तुजू दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो मणिपुर में है तुजू दर्रा। टाइगर स्टेट किसे कहते हैं? तो मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व कहां पर है? उड़ीसा में स्थित है Simlipal tiger reserve. Nagarhole tiger reserve कहां स्थित है? तो कर्नाटक में स्थित है Nagarhole tiger reserve. Palamu tiger reserve कहां पर है? झारखंड में है Palamu tiger reserve. Dadoba Tadoba Andhari tiger reserve किस राज्य में है? तो ये आपका महाराष्ट्र में स्थित है। खजुराहो के मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो चंदेल शासक ने कराया था। छतरपुर मध्य प्रदेश में स्थित है खजुराहो के मंदिर। खजुराहो के मंदिर किस शैली में निर्मित है? तो ये है पंचा पंचायतन शैली में निर्मित है। हुमायूं का मकबरा किस शैली में निर्मित है? तो चार बाग शैली में हुमायूं का मकबरा जो है निर्मित है। पूर्व का ताजमहल किसे कहते हैं? तो हुमायूं के मकबरे को पूर्व का ताजमहल कहा जाता है। बृहदेश्वर मंदिर किस शैली में निर्मित है? तो द्रविड़ शैली में बने हुए हैं बृहदेश्वर मंदिर, प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर। बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस शासकों ने करवाया है? तो चोल शासकों द्वारा बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण कराया गया है। और बृहदेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है? तो तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर स्थित है। वहां पर गुरुत्वाकर्षण का मान पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से कितना होता है? तो एक बटे छह होता है, याद रखना। चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश पृथ्वी पर कितने समय पहुंचता है? तो एक दशमलव तीन सेकंड में पहुंचता है। कमेंट करके बताइए, सूर्य से जो प्रकाश आता है पृथ्वी पर, उसको कितना समय लगता है सूर्य से पृथ्वी पर आने में, कितने मिनट लगते हैं?
किसने यूरेनस ग्रह की खोज की थी? तो विलियम हर्शेल ने यूरेनस ग्रह की खोज की थी। सूर्य के प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं एक प्रकाश वर्ष। एक पार्सिक कितने प्रकाश वर्ष के बराबर होता है? तो 3.6 प्रकाश वर्ष के बराबर एक पार्सिक होता है। तारों का विभिन्न रंग किसका सूचक है? तो तारों का जो रंग है उसके तापमान का सूचक होता है। महाविस्फोट सिद्धांत किसने, किससे संबंधित है? तो ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है महाविस्फोट सिद्धांत। आकार में बड़ा होने के कारण किस ग्रह को मास्टर ऑफ गॉड कहा जाता है? तो बृहस्पति को मास्टर ऑफ गॉड कहा जाता है। सौरमंडल का सबसे बड़ा तारामंडल कौन सा है? तो हाइड्रा सबसे बड़ा तारामंडल है सौरमंडल का। सूर्य का व्यास पृथ्वी के व्यास से कितने गुना अधिक है? तो सूर्य का व्यास 109 गुना अधिक है पृथ्वी के व्यास से। भारत किस गोलार्ध में अवस्थित है? तो पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है भारत। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में कौन सा स्थान पर है? तो सातवें स्थान पर है। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? तो 2.4 प्रतिशत है। देशांतर रेखाएं क्या निर्धारित करती हैं? तो समय एवं अवस्थिति को निर्धारित करती हैं देशांतर रेखाएं। कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो 8 राज्यों से होकर गुजरती है। कौन सा अक्षांश भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करता है? तो 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश जो कर्क रेखा भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करता है। भारतीय मानक समय रेखा जो कि आपका साढ़े बयासी किस शहर से होकर गुजरती है? तो इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से होकर गुजरती है। भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच माध्य समय के बीच कितने घंटे का अंतर होता है? तो साढ़े पाँच plus, plus five thirty G M T आपने देखा होगा मोबाइल में आपके जब आप टाइम सेट करते हो तो। भारत का दूरस्थ दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो इंदिरा पॉइंट भारत का दूरस्थ दक्षिणतम बिंदु है। भारत का एकमात्र जिला कौन सा है जिसकी सीमा चार राज्यों को स्पर्श करती है? तो सोनभद्र है उत्तर प्रदेश का, जिसकी सीमा चार राज्यों को टच करती है। कमेंट करके बता सकते हो क्या कि सोनभद्र जो यूपी में है वो किस किस राज्य से टच होता है? देखते हैं चारों के चारों कौन बता पाता है। भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई कितनी है? तो 6100 किलोमीटर भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई है। म्यांमार की सर्वाधिक सीमा किस भारतीय राज्य को स्पर्श करती है? तो अरुणाचल प्रदेश को स्पर्श करती है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है। असम की सीमा कुल कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को स्पर्श करती है? तो असम की सीमा टोटल 7 राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों को स्पर्श करती है। रॉस द्वीप, नील द्वीप, हैवलॉक द्वीप का परिवर्तित नाम क्या है? तो रॉस द्वीप नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, नील द्वीप शहीद द्वीप और हैवलॉक द्वीप स्वराज द्वीप के नाम से जाना जाता है। भारत श्रीलंका के से किस जल संधि द्वारा पृथक होता है? तो पाक जल डमरू मध्य से पृथक होता है। कौन सा भारतीय राज्य तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? तो त्रिपुरा ऐसा राज्य है जो तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य कौन सी पर्वत श्रेणी स्थित है? तो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य। भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः किस भूखंड का भाग था? तो गोंडवाना लैंड का भाग था भारतीय उपमहाद्वीप। हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश कौन सा है? तो शिवालिक हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश है। पृथ्वी के सर्वाधिक निकटतम तारा कौन सा है? तो सूर्य जो है पृथ्वी के सबसे निकटतम तारा है। हमारी आकाशगंगा या गैलेक्सी दुग्ध मेखला का आकार कैसा है? तो सर्पिलाकार या फिर स्पाइरल टाइप की है दुग्ध मेखला, हमारी जो गैलेक्सी है या आकाशगंगा कह लो। आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक कॉपरनिकस को कहा जाता है। सर्वप्रथम पृथ्वी गोलाकार है, ये किसने कहा था? तो पाइथागोरस ने कहा था, लेकिन गोलाकार नहीं है पृथ्वी। पृथ्वी का आकार कैसा है थोड़ा कमेंट करके बताइए। देखते हैं आप लोगों में से कितने लोगों को पता है। एक, दो, चार, पाँच, दस, देखते हैं कौन कौन बता पाता है। किस प्रक्रिया के कारण तारे स्वयं चमकते हैं? तो नाभिकीय संलयन के कारण तारे स्वयं चमकते हैं। तारों की आयु किस आधार पर ज्ञात की जा सकती है? तो तारे द्वारा मुक्त ऊष्मा के आधार पर तारों की आयु ज्ञात की जा सकती है। हेली हेली धूमकेतु पृथ्वी से कितने वर्षों बाद दिखाई देता है? तो छिहत्तर वर्षों बाद दिखाई देता है। यूरोपा किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? तो बृहस्पति का प्राकृतिक उपग्रह है यूरोपा। किसी भी ग्रह की उसकी कक्षा में वैसी स्थिति जब वह सूर्य से निकटतम हो उसको क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है पेरीहेलियन, जब वह सूर्य से सबसे निकट होता है। ओरियन तारामंडल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो हंटर नाम से जाना जाता है ओरियन तारामंडल को। हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो शिवालिक हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी है। पीर पंजाल श्रेणी किस राज्य में अवस्थित है? जम्मू कश्मीर में अवस्थित है पीर पंजाल श्रेणी। उत्तराखंड के पाताल तोड़ कुएं किस भाग में पाए जाते हैं? तो ये तराई भाग में पाए जाते हैं पाताल तोड़ कुएं। अक्साई चीन किस क्षेत्र का भाग है? तो लद्दाख का भाग है अक्साई चीन। भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो अरावली सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है भारत की। इलायची की पहाड़ियाँ किन राज्यों में के मध्य सीमा बनाती है? तो केरल और तमिलनाडु के मध्य सीमा बनाती है इलायची की पहाड़ियाँ। सेवराय पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है सेवराय पहाड़ियाँ। भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? तो केटू गॉडविन ऑस्टिन भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुड़ी केरल में स्थित है सबसे ऊंची चोटी दक्षिण भारत की या प्रायद्वीपीय भारत की। नीलगिरी पर्वतमाला का विस्तार किन राज्यों में है? तो नीलगिरी फैली है तमिलनाडु में और केरल में। कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणियों के मध्य है? तो धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में है कुल्लू घाटी। कुल्लू घाटी किस राज्य में पड़ती है? कमेंट करके बताइए। कुल्लू घाटी किस राज्य में है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। हिमाचल प्रदेश या फिर उत्तराखंड, किसमें है कुल्लू घाटी? पालघाट दर्रा किन पहाड़ियों के मध्य स्थित है? तो पालघाट दर्रा नीलगिरी और अनामलाई के बीच में स्थित है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम में स्थित है नाथुला दर्रा। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो हिमाद्री या वृहद हिमालय सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है। महाराष्ट्र एवं कर्नाटका के मध्य स्थित पश्चिमी घाट को किस नाम से जाना जाता है? तो कोंकण तट बोलते हैं।
पश्चिमी घाट जो कि महाराष्ट्र कर्नाटक के बीच में है। माना दर्रा उत्तराखंड के को किससे जोड़ता है? तो माना दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। नंदा देवी शिखर किस राज्य में अवस्थित है? तो उत्तराखंड में अवस्थित है नंदा देवी शिखर। अरावली श्रेणी का उच्चतम पर्वत शिखर कौन सा है? तो गुरु शिखर 1722 मीटर अरावली श्रेणी का उच्चतम शिखर है। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी जो कि है अराकान योमा किस देश में स्थित है? तो ये म्यांमार में स्थित है अराकान योमा। लिपुलेख माना एवं नीति दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में लिपुलेख माना और नीति दर्रा है। रोहतांग दर्रा किस राज्य में है? तो हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रा है। भारत का सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर कौन सा है? तो सियाचिन ग्लेशियर सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर है। चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो केदारनाथ मंदिर के उत्तर में स्थित है चौराबाड़ी ग्लेशियर। अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो मालवा का पठार है अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य। भारत का औसत समुद्र तल किस तट से मापा जाता है? तो चेन्नई से मापा जाता है औसत समुद्र तल। भारत की समुद्र तट रेखा की कुल लंबाई कितनी है? तो 7517 किलोमीटर समुद्रीय तटरेखा की लंबाई है। भारत के तटीय राज्यों में से किस राज्य की सीमा सबसे लंबी है? तो गुजरात की सबसे लंबी है। चलिए नंबर वन तो सबको पता रहता है कि भैया गुजरात सबसे लंबी सीमा रेखा है समुद्र तट से। कमेंट करके बताइए सबसे छोटी सीमा रेखा किस राज्य की है, किस राज्य से समुद्र तट जो है सबसे छोटी सीमा रेखा साझा करता है। देखते हैं आप लोगों में से कौन-कौन इसका आंसर दे पाता है। भारत के कितने राज्य समुद्री तटरेखा से संलग्न है? तो नौ राज्य हैं। प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर नामक नाम किसका सूचक है? तो हिंद महासागर को रत्नाकर कहा गया है। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश में समुद्री तट का क्या नाम है? तो कोरोमंडल तट नाम है। महाविस्फोट का सिद्धांत बिग बैंग थ्योरी का प्रतिपादन सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने किया था? जॉर्ज लेमेतेयर ने किया था। सूर्य का रासायनिक संगठन क्या है? तो सूर्य का रासायनिक संगठन हाइड्रोजन तिहत्तर प्रतिशत और हीलियम पच्चीस प्रतिशत। मंदाकिनी का सबसे चमकीले एवं ठंडे तारों का क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो ओरेनियन नेबुला कहा जाता है। सूर्य में ऊर्जा किस अभिक्रिया द्वारा उत्पन्न होती है? तो नाभिकीय संलयन द्वारा उत्पन्न होती है। सूर्य से सबसे निकट स्थित तारे प्रॉक्सिमा सेंचुरी की दूरी कितनी है? तो 4.24 प्रकाश वर्ष है। सूर्य के तारों, सूर्य के तारों चारों तरफ पृथ्वी अपने ऑर्बिट में लगभग किस वेग से चक्कर लगाती है? तो पृथ्वी उनतीस दशमलव नौ किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से चक्कर लगाती है। सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? तो वरुण या नेपच्यून सबसे ठंडा ग्रह है। सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? तो लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस। पृथ्वी पर दिन और रात किस कारण से होते हैं? तो पृथ्वी ने अपने अक्ष पर घूर्णन के कारण जो है दिन और रात होते हैं। पृथ्वी किन ग्रहों के बीच स्थित है? तो शुक्र और मंगल के बीच में स्थित है पृथ्वी। कन्याकुमारी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो कैप
कोमो कोमोरिन कहा जाता है कन्याकुमारी को और अन्य नाम से जाना जाता है जो। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो सैंडल पीक सबसे ऊंची चोटी है। बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? तो सिक्स, छः हजार मतलब एक सौ या फिर इकसठ सौ मीटर बोल सकते हो आप बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई। लघु हिमालय किन श्रेणियों के मध्य से में स्थित है? तो महान हिमालय और शिवालिक के बीच में है लघु हिमालय। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह स्थित है तो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की कितनी संख्या है? तो पाँच सौ बहत्तर संख्या है टोटल। टेन डिग्री चैनल या दस डिग्री चैनल किन दो द्वीपों को पृथक करता है? तो अंडमान को निकोबार द्वीप से पृथक करता है। बैरन द्वीप कहाँ अवस्थित है? तो बंगाल की खाड़ी में स्थित है बैरन द्वीप। श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ अवस्थित है? तो पुलिकट झील के समीप श्रीहरिकोटा द्वीप स्थित है। लक्षद्वीप कहाँ पर अवस्थित है? तो अरल, अरब सागर में लक्षद्वीप अवस्थित है। ऐसे अप्रकाशहीन पिंड जो सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उनको ग्रह कहा जाता है। आकाश में कितने तारामंडल है? तो आकाश में 88 तारामंडल हैं। सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश पहुंचने में कितना समय लगता है? तो आठ मिनट सोलह सेकंड लगते हैं लगभग। सौरमंडल में कौन सा ग्रह सूर्य के निकटतम है? तो बुध ग्रह सूर्य के निकटतम है। सौरमंडल में कौन सा ग्रह पृथ्वी के निकटतम है? तो शुक्र ग्रह पृथ्वी के निकटतम है। सौरमंडल में कौन सा ग्रह सर्वाधिक गर्म ग्रह है? तो शुक्र ग्रह सर्वाधिक गर्म ग्रह है। सौरमंडल में कौन सा ग्रह सूर्य से सर्वाधिक दूर है? तो वरुण ग्रह सूर्य सौर जो है सूर्य से सर्वाधिक दूर है। सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है सौरमंडल का। सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो बुध सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। पृथ्वी पर समुद्र तल से स्थल की सर्वाधिक ऊंचाई कितनी है? तो आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छह मीटर, जो कि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है। वायुमंडल की किस परत में रेडियो तरंगें परावर्तित होती हैं? तो आयन मंडल से रेडियो तरंगें परावर्तित होती हैं। पवित्र भूमि के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो फिली फिलिस्तीन को पवित्र भूमि के नाम से जाना जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। पृथ्वी की ऊपरी परत को क्या, क्या कहते हैं? तो भूपर्पटी पृथ्वी की ऊपरी परत को कहा जाता है। भारत में सर्वाधिक पक्की सड़क वाला राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र भारत में सर्वाधिक पक्की सड़क वाला राज्य है। विश्व का चीनी भंडार या चीनी का प्याला के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो क्यूबा को कहते हैं चीनी का भंडार, चीनी का प्याला। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित गैस कौन सी है? तो नाइट्रोजन सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित गैस है। चावल का देश किसे कहा जाता है? तो थाईलैंड को चावल का देश कहा जाता है। भारत के उत्तरी मैदानों में शीतकाल में वर्षा कैसे होती है? तो पश्चिमी विक्षोभ से शीतकाल में वर्षा होती है। रिक्टर स्केल क्या मापता है? तो भूकंप की तीव्रता मापता है रिक्टर स्केल। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाखी में किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो लिच्छवी द्वारा स्थापित किया गया। किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है? तो गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी कहा जाता है। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए उम्मीदवार की आयु। लेंस की पावर को किसमें मापा जाता है? तो डायोप्टर में लेंस की पावर को मापा जाता है। पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? तो माउंट एवरेस्ट पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत है।
भारत के किस राज्य में पोलो खेल का प्रारंभ हुआ? तो मणिपुर में पोलो खेल का प्रारंभ हुआ। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व सबसे ज्यादा मान्यता प्राप्त काल है। भू, अ, मूल कर्तव्यों का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इक्यावन का में मूल कर्तव्यों का वर्णन है। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश से लिया गया है? तो उसको रूस से लिया गया है। पदार्थ की चतुर्थ अवस्था क्या है? तो पदार्थ की चतुर्थ अवस्था प्लाज्मा कहलाती है। किस गति के कारण सीसॉ पर बच्चा ऊपर और नीचे होता है? तो दोलन गति होती है वो। कर्नाटक स्थित जोग जलप्रपात किस नदी पर बना हुआ है? तो सरावरी, शरावती नदी पर बना हुआ है जोग जलप्रपात। किस ग्रह को सुबह का तारा या शाम के तारे के रूप में जाना जाता है? तो शुक्र ग्रह को सुबह या शाम का तारा कहा जाता है। पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया? तो जॉन डाल्टन ने पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत प्रतिपादन किया। हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? तो ए ओ ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है। किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है? तो बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है। पेट्रा ड्यूरा का आरंभ किसने किया? तो जहांगीर ने पेट्रा ड्यूरा का आरंभ किया। किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में। वह कौन सा मूल तत्व है जो सभी जैविक यौगिक में उपस्थित होता है? तो कार्बन सभी जैविक यौगिक में उपस्थित होता है। मेढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो मेढक के हृदय में तीन कक्ष होते हैं। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? तो आयरलैंड से ली गई है नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना। फाइलेरिया नामक रोग किस जीव के कारण होता है? तो वुचेरेरिया बैंक, बैंक्रोप्टाई इसके कारण होता है फाइलेरिया रोग। ऐसे पौधे जिनके बीज के चारों ओर आवरण नहीं पाया जाता कहलाते हैं, तो उनको जिम्नोस्पर्म कहते हैं। निफ्टी किससे संबंधित है? तो निफ्टी जो है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज सूचकांक से संबंधित है। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को पालतू बनाया था? तो कुत्ते को सबसे पहले पालतू बनाया गया था। मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो होमोसेपियंस मानव का वैज्ञानिक नाम है। वृक्ष मेढक या वृक्ष मंडुक के नाम से कौन जाना जाता है? तो हाइला वृक्ष मंडुक या वृक्ष मेढक कहलाता है। जल गैस या भाप अंगार गैस किसका संयोजन है? तो ए एच टू और सी ओ का जो है संयोजन है। जल गैस बोल सकते हैं या फिर भाप अंगार गैस बोल सकते हैं। विश्व का सबसे व्यस्त समुद्री रास्ता कौन सा है? तो उत्तरी अटलांटिक महासागर का रास्ता सबसे व्यस्त समुद्री रास्ता है। करीबा बाँध किस नदी पर स्थित है? तो जैम्बेजी नदी पर स्थित है करीबा बाँध। राज्य की कार्यपालिका शक्ति <clears throat> किसमें निहित होती है? तो राज्यपाल में निहित होती है। महमूद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमण किया? तो सत्रह बार आक्रमण किया। किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है? तो 21 जून को सबसे लंबा दिन होता है उत्तरी गोलार्ध में। किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? तो 22 दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो मेरठ से प्रारंभ हुआ अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। बारदौली सत्याग्रह अठारह उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में का नेतृत्व किसने किया था? <clears throat> तो वल्लभ भाई पटेल ने इसका नेतृत्व किया था। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी कुशल संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन के दौरान दी गई थी? तो बारदौली सत्याग्रह में वल्लभ भाई पटेल को
ये जो है सरदार की उपाधि दी गई थी। भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है? तो सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। पार्थ सारथी सोम समिति किससे संबंधित है? तो ये गार से संबंधित है पार्थ सारथी सोम समिति। पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जलमंडल है? तो इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जलमंडल है। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन झील विश्व की सबसे बड़ी झील में गिनती होती है। काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? तो रूस काला सागर जो है रूस के दक्षिण में स्थित है। खनिज तेल एवं कोयला किन राज्यों में पाया जाता है? तो अवसादी किन चट्टानों में पाया जाता है? जो अवसादी चट्टान होती है उससे खनिज तेल और कोयला निकलता है। विश्व में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो रोगवंस्की बांध है जो कि तजाकिस्तान पर है, विश्व का सबसे ऊंचा बांध है। अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो कोचीन को अरब सागर की रानी कहा गया है। किस क्षेत्र में जाड़े की ऋतु में वर्षा होती है? तो भूमध्य सागरीय क्षेत्र में जाड़े की ऋतु में भी वर्षा होती है। भारत में कोयले की सबसे अधिक भंडार कहां पर पाए गए हैं? तो झारखंड एवं पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक भंडार है। सुनामी किस भाषा का शब्द है? तो जापानी भाषा है सुनामी। बगदाद किस नदी के किनारे है? तो टिग्रिस नदी के किनारे है बगदाद। कमेंट करके बताइए बगदाद जो है किस उसमें है, क्या बोलते हैं, देश में। बगदाद किस देश में है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। किस नगर को एम्पायर सिटी कहा जाता है? तो न्यूयॉर्क को एम्पायर सिटी कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक कागज तैयार करने वाला देश कनाडा किस प्राकृतिक प्रदेश में स्थित है? तो टैगा प्रदेश में स्थित है। कौन सा अभ्यारण्य शेर के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो गिर अभ्यारण्य। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। ओजोन परत किस वायुमंडल परत में पाई जाती है? तो समताप मंडल में पाई। देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? तो विशाखापट्टनम देश का सर्व, सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो तिब्बत का पठार या पामीर का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। सूर्य के प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को क्या कहते हैं? तो एक प्रकाश वर्ष कहा जाता है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो एंडीज पर्वतमाला विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। कावेरी नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? तो तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी के तट पर स्थित शहर है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। कमेंट करके बताइए गंगा और ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? गंगा नदी को क्या कहा जाता है और ब्रह्मपुत्र नदी को क्या कहा जाता है बांग्लादेश में? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। नील नदी किससे संबंधित है? तो मत्स्य उद्योग से संबंधित है नील नदी। किस देश के पास दुनिया का सबसे बड़ा यूरेनियम भंडार है? तो कनाडा के पास देश का सबसे बड़ा यूरेनियम भंडार है। प्रायद्वीपीय भारत के पठार का निर्माण किससे हुआ है? तो लावा से हुआ है। विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो आ, कोटोपैक्सी सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। किसे दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। नाइट्रोजनी उर्वरकों का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका नाइट्रोजनी उर्वरकों का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। नीलगिरी किसका उदाहरण है? तो ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है नीलगिरी। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन झील विश्व की सबसे बड़ी झील है। सार्क देशों में सबसे घनी आबादी वाला देश कौन सा है? तो बांग्लादेश सबसे घनी आबादी वाला देश है सार्क देशों में। रोम नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो टाइबर नदी के किनारे रोम नगर बसा हुआ है। सर्वोत्तम कोटि का संगमरमर किससे मिलता है? तो मकराना से सर्वोत्तम कोटि का संगमरमर मिलता है।
भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं भूमध्य रेखा के निकट। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो गोवा सबसे छोटा राज्य है। किस नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाता है? तो नाइजर नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाता है। विश्व में चाय का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो चीन चाय का सबसे सर्वाधिक उत्पादक देश है। गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो गोबी मरुस्थल आपका मंगोलिया में स्थित है। जाफना प्रायद्वीप तथा श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास कौन सा है? तो एलिफेंटा पास जाफना प्रायद्वीप तथा श्रीलंका को जोड़ता है। वनस्पतियों एवं जीव जंतुओं का जीवाश्म कैसी चट्टानों में पाया जाता है? तो अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? बनाई गई है तो ये सतलज नदी पर स्थित है। भारत में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा? तो मौसम राम सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान है। प्रसिद्ध मत्स्य क्षेत्र ग्रैंड बैंक कहाँ स्थित है? तो यह अटलांटिक महासागर में स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो सातवां स्थान है। मिसिसिपी और मिसोरी क्या है? तो ये दो नदियाँ और दो राज्य हैं। बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो नेफोस्कोप कहा कहलाता है बादलों की दिशा और गति को मापने के लिए यंत्र। वायुमंडल की सबसे निचली परत क्या है? तो क्षोभ मंडल कहलाती है सबसे निचली परत। संसार की छत किसे कहा जाता है? तो पामीर के पठार को संसार की छत कहा जाता है। कावेरी नदी कहाँ गिरती है? तो कावेरी नदी गिरती है बंगाल की खाड़ी। गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? तो गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी को बांगर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू और कश्मीर में है जवाहर सुरंग। पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध प्रवाल भित्ति किस प्रकार मृत हो रही है? तो ये अत्यधिक मत्स्य के कारण जो है मृत हो रही है। सागरीय जल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले लवण कौन सा है? तो सोडियम क्लोराइड है। उत्तरी ध्रुव पर सर्वप्रथम पहुँचने वाला व्यक्ति कौन है? तो रॉबर्ट पीरी सबसे पहले उत्तरी ध्रुव पर पहुँचा था। भारतीय राज्य में सर्वाधिक लंबी तटरेखा किस राज्य की है? गुजरात की सबसे लंबी तटरेखा है। सबसे छोटी तटरेखा किसकी है? कमेंट करके बताओ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जोहान्सबर्ग किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये स्वर्ण खदान के लिए प्रसिद्ध है जोहान, जोहान्सबर्ग। यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया था कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? तो सबसे पहले गैलीलियो महाराज ने कहा था। भारत में सर अधिकांश वर्षा किस मानसून में होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून में होती है। कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य स्थित है? तो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है कावेरी जल नदी विवाद। विश्व का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? तो मारियाना ट्रेंच, जो कि प्रशांत महासागर में स्थित है, आप सभी को पता है। विश्व में सबसे ऊँचा ज्वार कहाँ आता है? तो फंडी की खाड़ी में आता है सबसे ऊँचा ज्वार। जमीन पर फैलने वाली सब्जियों की व्यापारिक कृषि क्या कहलाती है? तो उसको बोलते हैं ओलेरीकल्चर। दामोदर नदी कहाँ निकलती है? तो दामोदर नदी निकलती है छोटा नागपुर के पठार से। रेशम के उत्पादन हेतु व्यापारिक स्तर पर रेशम के कीड़ों का पाला जाना क्या कहलाता है? तो उसको सेरीकल्चर कहते हैं, रेशम के कीड़ों को पालना। विश्व का सर्वाधिक जूट उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टाई मैदान में सबसे ज्यादा जूट उत्पादन होता है। किस देश में पाइपलाइन की लंबाई वहां के रेल मार्गों की कुल लंबाई से भी अधिक है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में। सवाना घास का मैदान कहाँ है? तो अमेरिका में पाए जाते हैं सवाना घास के मैदान। रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते? क्योंकि वहां पर आर्द्रता कम होती है इसलिए। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो अरब सागर सबसे बड़ा प्रायद्वीप है, अरब प्रायद्वीप। डोल ड्रम क्या है? तो भूमध्य रेखा के आसपास अल्प दाब का क्षेत्र डोलड्रम कहलाता है। सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? तो प्रशांत महासागर का तटीय भाग सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी वहां पर पाए जाते हैं। विश्व में नारियल का सबसे अधिक उत्पादन कौन कर, कौन सा देश करता है? तो फिलीपींस करता है। विश्व में रेल मार्ग की सर्वाधिक लंबाई किस देश में है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में है। सौरमंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो सौरमंडल की ग्रहों की संख्या आपको कमेंट करके बताना, इसलिए मैंने इसका आंसर छोड़ दिया है। देखते हैं कौन कौन सही कर पाता है। जो ग्रह आउट हुआ है उसको याद रखना। दीर्घ रेडियो तरंगें पृथ्वी की किस सतह में परावर्तित होती हैं? तो ये आयन मंडल में परावर्तित होकर आती हैं। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो महानदी पर बनाया गया है। विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है? तो टिटिकाका सबसे ऊंची झील है विश्व की। केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्थान कहाँ विद्यमान है? तो ये नई दिल्ली में है। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी उत्तरी पूर्वी तट पर स्थित है। दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन सी है? तो अरावली पर्वतमाला सबसे पुरानी पर्वतमाला है। किस जनजाति के लोग दूध को ताजा ना पीकर उसे खट्टा करके पीते हैं? तो जो है खीरगीज जाति जनजाति के लोग दूध को ताजा ना पीकर खट्टा करके उसको पीते हैं। देश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो नीलगिरी सबसे पहला जैव आरक्षित क्षेत्र है। चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त जलवायु कौन सी होती है? तो मानसूनी जलवायु होती है। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा होता है? तो शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह है। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बैकाल, जो कि रूस में पाई जाती है, सबसे गहरी झील है। विश्व सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो दक्षिणी चीन सागर सबसे बड़ा सागर है। वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन किस मंडल में होते हैं? तो क्षोभ मंडल में होते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? तो कोटोपैक्सी ज्वालामुखी सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है। संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर कौन सी है? तो स्वेज नहर सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है। ब्राजील की अर्थव्यवस्था मुख्यतः किससे, किसके उत्पादन पर निर्भर करती है? तो कॉफी होती है ब्राजील में बहुत ज्यादा। संसार में निम्नतम प्रजनन दर किस देश की है? तो स्वीडन की निम्नतम प्रजनन दर है। कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है? तो रेगुर मिट्टी कपास की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त है। दर्रा कहाँ स्थित है? तो खैबर दर्रा पाकिस्तान में स्थित है। टुंड्रा वन वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पाया जाता है? तो उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है। गोल क्रांति का संबंध किससे है? तो आलू उत्पादन से संबंधित है गोल क्रांति का संबंध। कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है? तो जिब्राल्टर यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है। भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर भारत की सबसे लंबी नहर है। किसे रूस का रूस का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो इवानेवो को रूस का मैनचेस्टर कहा जाता है। चेदी वंश का राजा खारवेल किस क्षेत्र में संबंधित था? तो ये कलिंग से संबंधित है, जो है खारवेल।
मानव विकास रिपोर्ट किस संस्था द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो ये की जाती है यूएनडीपी जीआरआई के द्वारा, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा की जाती है। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है? तो कोरोमंडल तट कहा जाता है उसको। महावीर स्वामी का जन्म किस कुल में हुआ था? तो जो है ज्ञात्रक कुल में हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म किस कुल में हुआ था? तो शाक्य कुल में हुआ था। दुनिया का सब की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो सागरमाथा कहा जाता है। जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाए तो यह किस बात का घोतक है? तो तूफान के आने की संभावना होती है, है ना। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की अवधारणा की रचना किसने की थी? तो चार्ल्स डार्विन ने की थी। भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो अठारह सौ छियानवे ईस्वी में गाया गया था। बरानी द्वीप नरेंद्र शंकर और नरेंद्र शुष्का सम्राट लालमती किस फसल की ये सब किस्म है? तो ये सभी धान की किस्म है। झारखंड में काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो झारखंड में राजमहल पहाड़ी प्रदेश पर काली मिट्टी पाई जाती है। रेड डेटा बुक उन प्रजातियों के बारे में जानकारी देता है जो तो जो संकटापन्न है उसके बारे में जानकारी देता है। एक्सोबायोलॉजी में किसका अध्ययन कहा जाता, किया जाता है? तो बाह्य अंतरिक्ष जीवन का अध्ययन किया जाता है। हाइड्रोजन के द्रव्यमान से ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात हमेशा कितना होता है? तो एक अनुपात आठ होता है। किसे पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के नाम से जाना जाता है? तो कोडाई कलान को जाना जाता है। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कोडाई कनाल तमिलनाडु में जो कि स्थित है, किस पहाड़ी पर स्थित है? तो ये पलानी पहाड़ियों पर स्थित है। रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो तुलसीदास रामचरितमानस ग्रंथ के रचयिता हैं। गोस्वामी तुलसीदास किसके समकालिक थे? तो अकबर के समकालिक थे। ए आई एक्स किस कंपनी की ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो ए आई एक्स जो है आई बी एम का ऑपरेटिंग सिस्टम है। वालियार बांध केरल के किस जिले में स्थित है? तो ये पालक्काड, पालक्काड जिले में स्थित है वालियार बांध। मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये सुंदरवन डेल्टा में पाए जाते हैं मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन। डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो ध्वनि से संबंधित है डॉपलर प्रभाव। पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? तो ये डॉपलर का प्रभाव है। वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था? तो मंगल पांडे ने इनकार कर दिया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। बेगम हजरत महल अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस शहर से किया था? तो बेगम हजरत महल ने लखनऊ से किया था। भारत में यारलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको कहा जाता है ब्रह्मपुत्र नदी। ओट्टम थुलल पारंपरिक नृत्य कला किस राज्य में प्रसिद्ध है? तो ये केरल राज्य में प्रसिद्ध है। सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो भानुगुप्त के एरण अभिलेख से मिलता है। आधुनिक आवर्त सारणी में कौन समूह के तत्वों का बाहरी कोश पूर्ण होता है? तो अठारह जो है समूह का तत्वों का बाहरी कोश पूर्ण होता है। स्वामी दयानंद सरस्वती किस मिशन के संस्थापक थे? तो आर्य समाज के संस्थापक थे। स्थापना हुई थी इसकी 1875 ईस्वी में। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः किसके, किससे प्राप्त होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होती है। शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर है? तो दिल्ली में स्थित है। एक वयस्क मनुष्य के शरीर में अस्थियों, हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो 206 होती है। नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? 300 हड्डियां होती हैं। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? तो तीन अनुपात दो है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या है? तो गहरा नीला होता है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तीलियां होती है? तो 24 तीलियां पाई जाती हैं। स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया? तो पिंगली वेंकैया ने तैयार किया। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अंगीकार किया था? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अंगीकार किया था। सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य ग्रहण जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आता है तब सूर्य ग्रहण होता है। पूर्ण सूर्य ग्रहण हमेशा होता है तो अमावस्या के दिन पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है। चंद्र ग्रहण कब होता है? तो जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाएगी तो चंद्र ग्रहण होगा। चंद्र ग्रहण हमेशा होता है तो पूर्णिमा की रात्रि को चंद्र ग्रहण होता है। सीजर कप किस खेल से संबंधित है? तो ये फुटबॉल से संबंधित एक खेल है। 90 फुटबॉल खेल से संबंधित कप है सीजर कप। 19 ईस्ट रिज कहां पर स्थित है? तो 90 ईस्ट रिज हिंद महासागर में स्थित है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना किन शब्दों से शुरू होती है? तो हम भारत के लोग, इन शब्दों से शुरू होती है भारतीय संविधान की प्रस्तावना। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेपीज मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो फीमर या जांघ की हड्डी सबसे बड़ी हड्डी है। भारतीय संघ के नए राज्यों की स्वीकृति कौन देता है? तो संसद भारतीय संघ के नए राज्यों की स्वीकृति देता है। शतवर्षीय युद्ध जो है किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में लड़ा गया था। किस देश की तटीय रेखा विश्व की सबसे लंबी है? तो कनाडा की तटीय रेखा सबसे लंबी है। भगवान शिव की प्रतिष्ठा में कितने ज्योतिर्लिंग स्थापित किए गए हैं? तो 12 ज्योतिर्लिंग है टोटल, जो कि फेमस है, आप सभी को पता होगा। श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? तो सम्राट अशोक द्वारा श्रीनगर की स्थापना की गई थी। एंजाइम लाइपेज शरीर के किस अंग द्वारा उत्पन्न किया जाता है? तो ये अग्नाशय द्वारा उत्पन्न किया जाता है। ईवीएम का पूर्ण रूप क्या होता है? तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम का पूरा नाम है। भारत में पहली बार ईवीएम मशीन का प्रयोग कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में केरल में किया गया था सबसे पहले। मत्स्य से संबंधित जॉर्ज बैंक कहाँ अवस्थित है? तो ये नोवा स्कोशिया में अवस्थित है। झूम की खेती को और क्या कहा जाता है? तो स्थानांतरित कृषि भी कहा जाता है झूम खेती को। भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब तैयार किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार किया गया था। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। भारतीय संसद का उच्च सदन किसे कहा जाता है? तो राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। भारतीय संसद का निम्न सदन क्या कहलाता है? तो संसद का निम्न सदन लोकसभा कहलाता है। सर विकियम जोन्स, विलियम जोन्स होना चाहिए, और सेंड्रोकोटस की पहचान किस शासक ने से की है? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य से सेंट्रोकोसर की पहचान की है। ज्वालामुखी से सबसे अधिक कौन सी गैस निकलती है? तो जलवाष्प निकलती है ज्वालामुखी से सबसे अधिक। संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो राज्यों का संघ कहा गया है। कौन सी गैस हास्य गैस या लाफिंग गैस के रूप में प्रयुक्त की जाती है? तो नाइट्रस ऑक्साइड, इसका फॉर्मूला है तो है एन टू ओ। प्रसारी विश्व की संकल्पना आधारित है तो ये डॉपलर प्रभाव पर आधारित है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? तो अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह में। ऑयल ऑफ विट्रोल किसे कहा जाता है? तो एच टू एस ओ फोर को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन इसी के साथ चिपका हुआ है, देखिए बिजली के तीन पिन प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए किससे? तो वो न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल या आधार सिरे से जोड़ना चाहिए। मोचा कहवा कॉफी कहाँ उगाई जाती है? तो मोचा नाम की कहवा कॉफी यमन में ज्यादा उगाई जाती है। भारत का सबसे प्राचीन पर्वत कौन सा है? तो अरावली पर्वत सबसे प्राचीन पर्वत है। भारत का सबसे नवीन पर्वत कौन सा है? तो हिमालय भारत का सबसे नवीन पर्वत है। धन निकासन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? तो दादा भाई नौरोजी ने प्रतिपादित किया है। दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन सिद्धांत का किस पुस्तक में वर्णन किया है? तो poverty and un British rule in India में जिक्र किया गया है। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया? तो दादा भाई नौरोजी ने ही किया था। मोरक्को यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। जीडी गोयंका पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वॉशिंगटन डीसी में स्थित है, यूएसए में विश्व बैंक का मुख्यालय। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? तीन शेर दिखाई देते हैं। पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन सा है? तो शुतुरमुर्ग पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी है। गिर वन गुजरात किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये शेर के लिए प्रसिद्ध है। एतमादुल्ला का मकबरा कहां पर स्थित है? आगरा में। इसको किसने बनवाया? तो इसको नूरजहां ने बनवाया था। लोकसभा का उल्लेख किस अनुच्छेद में दिया है? अनुच्छेद इक्यासी में दिया है। स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुई? तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में स्वेज नहर बनकर तैयार हुई थी। स्वेज नहर के बन जाने के पश्चात भारत और यूरोप के मध्य की समुद्र की दूरी में कितनी कमी आई थी? तो सात हजार किलोमीटर की कमी आई थी। भारत में सर, सरकार की संसदीय प्रणाली कहां से ग्रहण की गई है? तो ये ब्रिटेन के संविधान से ग्रहण की गई है। मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो अर्जुमंद बानो बेगम असली नाम था। न्यूमिस्मेटिक्स क्या है? तो सिक्कों व धातुओं का अध्ययन न्यूमिस्मेटिक कहलाता है। कब एक धातु, जब एक धातु पानी के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस निकलती है? तो हाइड्रोजन गैस निकलती है। बल और विस्थापन का गुणनफल क्या कहलाता है? तो कार्य कहलाता है। टंगस्टन का गलनांक लगभग कितना होता है? तो तीन हजार तीन सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस टंगस्टन का गलनांक होता है। शुद्ध शून्य की खोज किसने की? तो आर्यभट्ट ने शून्य की खोज की। इतिहासकार वी ए स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहकर पुकारा था? तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा था। शनि ग्रह के चारों ओर पाए जाने वाले वलयों की संख्या कितनी है? तो ये आपको क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, इसका आंसर मैंने जानबूझ के नहीं लिखा है। अगला क्वेश्चन देखिए, गुजरात में, अच्छा एक चीज और लिखना है आपको, शनि ग्रह के उपग्रहों की संख्या कितनी है? अपडेटेड उपग्रह लिखना, शनि ग्रह के कितने उपग्रह हो चुके हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना शनि ग्रह से संबंधित ये क्वेश्चन। गुजरात में स्थित स्टेच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है? तो एक सौ बयासी मीटर पांच सौ
फीट। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस महापुरुष की प्रतिमा है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के डिजाइन करता कौन है? तो Ram Sutar statue of unity के डिजाइन करता है। मोना लोआ किस देश का एक सक्रिय ज्वालामुखी है? तो हवाई द्वीप जो कि यूएसए में पड़ता है, एक बहुत ही सक्रिय ज्वालामुखी है। भागीरथी घाटी में रजमा और आलू की खेती प्रारंभ करने का श्रेय किसको जाता है? तो फ्रेडरिक विल्सन को जाता है। भारतीय लोक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारतीय लोक सेवा का जनक कहा जाता है। विद्युत आवेश का ऐसा ही मात्रक क्या है? तो कूलाम विद्युत आवेश का ऐसा ही मात्रक है। भारतीय संविधान में वर्तमान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं। भारत के मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो आठ अनुसूचियां हैं। राज्यसभा का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद अस्सी में है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो कैवल्य या मोक्ष की प्राप्ति का उल्लेख है। कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाने वाले तीर्थ यात्रियों को तिब्बत में प्रवेश करने के लिए किस दर्रे को पार करना पड़ता है? तो नाथुला दर्रे या लिप और लिपुलेख दर्रे को पार करना पड़ता है। आर्थिक नियोजन एक विषय है, तो ये समवर्ती सूची में एक विषय है। परमाणु के संगठन में शामिल मौलिक कण कौन कौन से? तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन शामिल हैं। इनमें से ऋणावेशित कौन होता है बताइए? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में से ऋणावेशित या फिर जिस पर माइनस की चार्ज होती है, माइनस चार्ज किस पर होता है, कमेंट करके बताइए। अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान झांसी की ओर से प्रमुख नेतृत्व किसने किया था? तो रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। घेरे की नीति, the policy of ring fence का संबंध किससे है? तो ये वॉरेन हेस्टिंग्स से है। भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने प्रारंभ किया था? तुर्कों ने प्रारंभ किया था। एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देखिए। जो जो क्वेश्चन मैंने बीच में आंसर लिखना छोड़ दिया है वो आपसे पूछने के लिए छोड़ दिया है, तो कमेंट करके बताइए एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं। देखते हैं आप लोगों को पता है या नहीं। वाटर पोलो के एक पक्ष में कितने खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो एक पक्ष में वाटर पोलो में यह भी मैंने पूछने के लिए रखा था, लेकिन एक क्वेश्चन बता देता हूं। पोलो का आप बता दो, वाटर पोलो का मैं बताता हूं। सात खिलाड़ी होते हैं एक पक्ष में वाटर पोलो में। ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो प्रकाश रासायनिक धुआं के लिए ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किया जाता है। रहला नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इब्न बतूता रहला नामक पुस्तक के लेखक हैं। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑन्कोलॉजी कैंसर संबंधी अध्ययन का जो है रोगों का अध्ययन कहलाता है। तीन मूल रंग कौन कौन से हैं जिसको प्राथमिक रंग भी कहा जाता है? तो नीला, हरा और लाल, ये तीनों प्राथमिक रंग कहलाते हैं। भारत की सिलिकॉन वैली या सिलिकॉन घाटी कहाँ स्थित है? तो बेंगलुरु को बोला जाता है सिलिकॉन वैली या सिलिकॉन घाटी। उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो मिसिसिपी, मिसौरी नदी जो है सबसे लंबी नदी है उत्तर अमेरिका की। पोत निर्माण यार्ड मझगांव डाक कहाँ स्थित है? तो ये मुंबई में स्थित है। महर्षि कपिल किस दर्शन के प्रवर्तक हैं? तो ये सांख्य दर्शन के प्रवर्तक हैं। ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दूध उत्पादन से ऑपरेशन फ्लड का संबंध है। भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? तो 1970 में हुआ था इस कार्यक्रम का प्रारंभ। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति का भी संबंध दुग्ध उत्पादन से है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा 2026 तक लोकसभा और विधानसभा के सीटों के पुनर्निर्धारण का पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो चौरासीवां संशोधन 2001।
रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया है? तो सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट पारित हुआ था। चित्रकूट जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? तो बस्तर छत्तीसगढ़ में इंद्रावती नदी पर बना हुआ है चित्रकूट जलप्रपात। क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये पुर्तगाल के खिलाड़ी हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो सातवां स्थान है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है। भारतीय फ़िल्म निर्देशक गुरुदत्त का वास्तविक नाम क्या था? तो वसंत कुमार शिवशंकर पादुकोण। लोहे के ऊपर जिंक की परत को चढ़ाने को क्या कहा जाता है? तो गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है। बिजली के बल्ब का फिलामेंट तंतु किस तत्व का बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। लॉयन फ़िश किसे कहा जाता है? तो टेरोइस वोलियंस को लॉयन फ़िश कहा जाता है। सारनाथ यूपी में किस सम्राट का स्तंभ है? तो सारनाथ में अशोक का स्तंभ है। National museum of natural history Bharat में कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है नई दिल्ली में। भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा पर्व महाविभाजन का वर्ष कहलाता है? तो महाविभाजन का 1921 जो वर्ष है वो महाविभाजन का वर्ष कहलाता है। भारत में जीटी रोड किसने बनवाई है? तो शेरशाह सूरी ने बनवाई है। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो रामचंद्र देव देव जो है देवगिरी का शासक था। भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? तो मीरा कुमारी सबसे पहले महिला लोकसभा अध्यक्ष थी। संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है कि लोकसभा स्पीकर संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कर सकता है? तो अनुच्छेद 108 में ये उल्लेख है। अमृता शेरगिल किस रूप में प्रसिद्ध हुई? तो ये चित्रकार थी, बहुत फ़ेमस। उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को क्या कहा जाता है? तो प्रेयरी घास के मैदान कहा जाता है, सुना होगा आपने। राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रमुख होता है किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो अनुच्छेद तिरपन बताया गया है। न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है न्यूक्लियस के बाहर डीएनए। राष्ट्रपति का पर महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इकसठ में है। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, भारत के पहले लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिए। एक हजारवा क्वेश्चन है, भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों वीडियो पसंद आया हो थोड़ा भी तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो कमेंट करके बताइए, आपका नाम लिखिए कमेंट बॉक्स में जो जो पहली बार आया है, और एक हज़ार क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।